param shanti param shanti.
param shanti
सभी का स्वागत है, परम परम स्वागत है हमारे YouTube channel spiritual podcast with Anant में। मैं हूं अनंत और आज हमारे साथ स्पेशल गेस्ट आए हैं बिहार से सुधा जी, और आज हम उनकी अध्यात्म की जर्नी की चर्चा करने वाले हैं। तो बहन जी आपका बहुत बहुत स्वागत है।
param shanti, welcome.
तो बताइए शुरुआत कैसे हुई अध्यात्म में आगे बढ़ने की?
एक मिनट, थोड़ा माँ बापू जी को,
जी जी।
माँ बापू जी को कोटि कोटि नमन। नीरू माँ, अनंत भाई, साक्षी माँ, सभी को कोटि कोटि। नीरू दीदी से मिलने का मुझे मौका मिला था।
अच्छा,
उनकी एनर्जी, उनकी पावर को हमने बहुत ही अच्छे से, हाँ, दो हज़ार अठारह में उस समय थी वो, और बहुत ही मतलब अच्छा लगा था।
कौन से साल में? अठारह में, हाँ
लगा था कि हम अपने से मिले हैं, खुद से मिले हैं, मतलब जो होता है कुछ नहीं, बस एक उसके उनके जाने के बाद थोड़े दिन तो बहुत सारी लगा कि बहुत कुछ चला गया हमारे अंदर से।
बिल्कुल। हम्म।
उनको बहुत ही अं-, अंतः मन से हम उनको धन्यवाद देना चाहते हैं। उनसे बहुत सीखा है हमने। लेकिन बाकी आध्यात्मिक जर्नी वो जो बात आप कर रहे हैं भाई, वो तो बचपन से, बहुत छोटे थे तब से ही। ये, उस समय ये सब ज्ञान नहीं था, कुछ नहीं, ज्ञान के अध्यात्म नहीं थी, लेकिन वो पूजा पाठ, भगवान में विश्वास, भक्ति खूब करते थे।
भक्ति वगैरह करते होंगे। किसकी भक्ति करते थे आपके घर में?
विष्णु की भक्ति करते थे।
अच्छा, विष्णु की।
हाँ, पूरे लोग वैष्णव हैं, घर में पूरे लोग वैष्णव हैं हमारे।
अच्छा अच्छा, मदर फादर सब।
हाँ, मदर फादर और मेरे घर में संत महात्मा।
आप कहाँ से है? बिहार से?
बिहार से हमारा घर ऐसे तो मतलब गया जिला जानते होंगे, गया जो विष्णुपद है, बस उसी के बगल में मेरा मायका है
हाँ, गया। जी जी जी। अच्छा
और ससुराल हो गया औरंगाबाद जिला में।
अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है।
तो हमारे जो मायके हैं ना, वहाँ शुरू से बचपन से सब लोग, मेरे पापा, पिछली बार भी आपको बताए थे, पिछले साल जब आए थे शिवरात्रि में, तो हमारे पापा ना पूरे क्या होता है गीता, श्रीमद् भागवत गीता का मतलब कहीं से उनको श्लोक पूछ लीजिए, वो सारा कंठस्थ था उनको।
जी जी जी। हम्म
और हम लोग को भी कहीं कहीं से डाउट होता था, हम लोग भी पढ़ते थे और वो बताते थे।
हम्म।
विष्णु सहस्त्र नाम का जाप हमारे हर घर के हर व्यक्ति करता था, मतलब उनको भी कंठस्थ था और आज भी हमें याद है पूरा विष्णु सहस्त्र नाम का एक बीस एक सौ बीस श्लोक थे, वो सारे याद थे।
अच्छा अच्छा अच्छा। तो भगवान विष्णु के आपके वहाँ मंदिर है या आप किस फॉर्म में याद करते हैं? मतलब कृष्ण के फॉर्म में या किस तरीके से ही है?
ना कोई कृष्ण के रूप में मान रहा है, कोई राम के रूप में मान रहा है, कोई मूर्ति नहीं थी।
नहीं तो, तो आपके घर में फोटो या कुछ ऐसा?
हाँ, वो एक फोटो जो है ना, हाँ, विष्णु की भी है, कृष्ण भगवान की भी है, सभी की पूजा लोग करते थे।
हाँ, भगवान विष्णु की फोटो।
लेकिन ज़्यादातर हम लोग जो है ना, वो मतलब शिव का भी हम पूजा करते थे, बहुत करते थे।
हम्म। अच्छा।
हमारे गांव में बहुत बड़ा शिवलिंग है मतलब उतना बड़ा शिवलिंग हम कहीं नहीं देखे मतलब बिहार में हम नहीं देखे। बहुत बड़ा, इतना बड़ा, आप ऐसे करके पकड़िएगा, आपको वो नहीं है।
अच्छा अरे वाह।
मतलब आपके होता है ना जो आप अपना सोचे कि हाथ से उन्हें पकड़ ले तो नहीं पकड़ाते हैं। वो बहुत नीचे से लेकर के बहुत लंबा सा।
हम्म। हम्म।
और हमारा मतलब प्रतिदिन बिना जल चढ़ाए खाना नहीं खाना, चाहे वो बारह बजे एक बजे दो बजे।
अच्छा। हम्म।
तो अध्यात्म की जर्नी ही समझिए उसको, वो सीढ़ियाँ थी जिसको हमें चढ़ना था।
हम्म।
और धीरे धीरे फिर वो शुरू हुई तो चल, चलते रही चलते रही। उसके बाद जब हम और बड़े हो गए, शादी, शादीशुदा हो, एक इंटरनल इच्छा रहती थी शादी की नहीं। हमको लगता था शादी नहीं करना है, हमें समाज का कल्याण करना है, हमें स्कूल खोलना है, हमें गरीब बच्चों को पढ़ाना है।
अच्छा।
जो हम देखते थे ना गरीब बच्चों को बिना स्कूल के, बिना ड्रेस के, तो हमारे मन में होता था कि हम ऐसा कुछ करें।
अच्छा। हाँ।
अनमैरिड जब तक थे तब तक पटना में पढ़ाई करते थे, मगर महिला कॉलेज से हमारा मतलब एजुकेशन हुआ है।
जी।
उस ज़माने में मैंने हमारे पापा हमारे लिए बहुत ही मेहनत किए थे पढ़ाई के लिए, काहे कि उस समय लड़कियाँ हमारे गांव से बाहर नहीं निकलती थी।
अच्छा वेरी नाइस। हाँ उस जमाने तो पढ़ा ही नहीं है। अच्छा।
हाँ, बाहर नहीं जाती थी शिक्षा।
तो आप कॉलेज किए हैं।
हम कॉलेज किए, उनको लगता था इसमें क्षमता है।
वेरी नाइस।
वो कहते शादी बीस में, बीस पूरा हुआ, इक्कीस चढ़ा, शादी हो गया।
फिर किस उम्र में शादी हो गई आपकी? ओ अच्छा फिर तो घर की जवाबदारी है
हाँ, तो फिर जवाबदेही आ गई। और उसके बाद मेरा बत्तीस साल, शादी का बत्तीस साल हो गया, फिफ्टी टू ईयर्स हमारे हो रहे हैं शरीर के।
अच्छा।
तो बत्तीस साल तक हम मतलब उस ससुराल के ही, बत्तीस साल मतलब बापूजी तो बीच में मिल गए, लेकिन अभी हो गया बत्तीस साल।
हाँ। अच्छा।
तो वहाँ आने के बाद लोग तो हैं पूजा पाठ करते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन वहाँ उतना ज्ञान का नहीं है, प्रचार नहीं है।
जी। प्रचार नहीं है। हम्म।
लेकिन हम अपने काम को करते ले, हमारे काम को लोग अहमियत भी दिए, ऐसा नहीं है। हम मतलब बचपन से ही कभी नॉनवेज तो मेरे घर में बनता ही नहीं था, और लहसुन प्याज भी हम नहीं खाए।
हम्म। अच्छा। हाँ वैष्णव तो बड़े पक्के होते हैं वो तो नहीं खाते।
हाँ, लहसुन प्याज भी हमारे घर में बर्तन में नहीं जाते।
अच्छा ये बड़ी कमाल की बात है।
हाँ, बर्तन में भी नहीं जाते थे। और हम हम नहीं खाने का मेरा नहीं था, हम आज भी नहीं खाते।
हम्म। अच्छा।
मतलब बापूजी ने तो हमें फ्री कर रखा है कि अब दवा के रूप में तुम ले सकते हो, लेकिन अब मन ही नहीं करता।
हाँ। जी जी। हम्म।
सोचती नहीं खाए तो उसका स्वाद भी अच्छा नहीं लगता, उसका गंध भी अच्छा नहीं लगता, इसलिए नहीं खा।
अच्छा। हाँ वो तो आप छोड़ दो तो मन से निकल जाती है चीज़ें।
हाँ, फिर उस चीज उस तरफ नहीं जाती मन को।
जी जी।
तो फिर हमारे बच्चे हो गए, शादी हो गई, काहे कि उस तरह इस तरह की परिस्थितियाँ थी कि बिना शादी के लड़कियाँ नहीं रह सकती थी, तो हो गई।
रह ही नहीं सकते। वो तो जमाना में ऐसा ही था।
फिर चले गए, चले आए ससुराल आ गए, ससुराल आए तो फिर बच्चे हुए दो। फिर उसको शिक्षा दीक्षा के लिए हमने पटना आप चले। हम गांव में देखे गांव का माहौल बहुत अच्छा नहीं है, लोग गाली गलौज कर रहे हैं, बच्चे गाली गलौज कर रहे हैं, बच्चों का तो संस्कार वही पड़ेगा ना।
हम्म। बिल्कुल। तो इसलिए आप फिर शहर चले गए।
तो बच्चों को इस, हाँ, तो हम पटना में चले गए शहर, उसको लेकर के रूम लिए और वहीं पर लेकर के बच्चों को।
वेरी नाइस जी जी जी।
लेकिन जर्नी चलती रहती उसमें पूजा पाठ का चलते रहा, नवरात्रा है, नौ दिन सहना है, भूमि पर सोना है, धरती पर सोते थे। और हम कहते थे कि माँ अगर तुम हो तो प्रकट हो, मेरे सामने आ, हम इतने दिल से तुम्हारी पूजा करते हैं, तुम सामने क्यों नहीं आते? अगर भगवान हो तो तुम मेरे सामने आओ। लेकिन कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं कभी दिखे, कभी कुछ भी नहीं हुआ, पूजा करते चले गए। उसके बाद कुछ ऐसी नहीं कहना चाहेंगे, अब उस बातों को कहने का कोई मतलब नहीं है, पिछली बार कह चुके हैं, लेकिन अब कहने का कोई मतलब नहीं है।
हम्म।
समय आया तो हम ब्रह्मा कुमारी से जुड़ गए।
अच्छा, कौन से साल में?
हाँ, 2012 में।
अच्छा, बारह में जुड़े, ओके।
जी, 2012 में।
उस वक्त तो विनाश की बहुत बातें होती थी 2012 में, हैं उसी वक्त जुड़े आप?
हाँ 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 हाँ, 2012 में विनाश की बात होती थी ना, लेकिन हमारे अंदर जो विनाश चल रहा था, हमारे मन के विनाश हो रहे थे, हमें शांति चाहिए थी।
अच्छा। ओके, किस बात, मतलब क्यों ऐसा क्यों हो रहा था?
हो रहा था, परिस्थितियाँ कुछ पारिवारिक होती है ना, हम उसको समझ, हम बहुत सीधे साधे और सच्चे थे बचपन से ही।
अच्छा, पारिवारिक परिस्थिति।
मेरा नाम सुधा जो था ना, हम बहुत सीधे थे, सरलता हमारे अंदर भरी हाँ, सीधा।
ओके। सुधा सीधा, ये सही है।
तो हमें वो छल कपट वाली बातें जो लगता था ना, मेरे अंदर ये होता था कि ऐसा क्यों हो रहा है, हम दूसरों को नहीं समझ पाते थे, क्योंकि हमें लगता था कि ऐसा हम तो किसी के साथ बुरा नहीं करते, फिर भी मेरे बारे में लोग ऐसे क्यों बोल रहे हैं, ऐसे क्यों कर रहे हैं, क्वेश्चन उठता था मेरे अंदर उसमें।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी जी जी।
तो हम लोगों ने बोला कि ब्रह्मा कुमारी में भगवान आते हैं।
अच्छा।
और फिर एक दिन के चार साल, हाँ, दो हज़ार सोलह में फिर तो बापूजी मिल गए थे।
कितने साल गए आप बीके में? चार साल। अच्छा, कैसे मिल गए थे?
वो बापूजी मिले, उसकी बहुत अजीब कहानी है।
अच्छा।
ब्रह्मा कुमारी में रहते थे और उसमें पवित्रता की उसमें कॉन्सेप्ट अलग था, तो पवित्रता के लेके घर में बहुत हलचल होता था, बहुत ज़्यादा हलचल कि लगता है कि सन्यासी बन जाएगी।
हाँ। ओके।
ऐसे भी मेरी वृत्ति ऐसा नहीं थी, किसी चीज़ से हमको बहुत ज़्यादा लगाव नहीं था।
जी जी।
तो होता है ना मोह किसी भी वस्तु विशेष से, तो वो लोग को लगता था कि इसके अंदर वैराग्य के भाव तो थे ही, पड़े हुए थे, बीज तो थे अंदर में।
हाँ। हम्म।
तो वो लोग को लगता था कि घर छोड़ के भाग न जाए। ब्रह्मा कुमारी का तो हाल है ऐसा कि वो लोग मतलब ये कर ले, हाँ सरेंडर करा लेते हैं अपने पास, तो लोग पता लगाते रहते थे घर वाले, और हम घर के बड़ी बहू है तो जिम्मेवारी भी हमारे ऊपर थी, और वो जिम्मेवारी संभालने वाला भी अभी तक कोई ऐसा नहीं है कि जो हम अपनी जिम्मेवारी से मुक्त नहीं हो पा रहे हैं।
अच्छा। हाँ। हाँ, सरेंडर करा ले या इस तरह। जी जी जी। अच्छा अच्छा। अच्छा।
हमको लगता है कि कोई संभाले हम मुक्त हो जाए।
अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ।
हम पटना में भी रहे तो बच्चों को भी जिम्मेवारी संभाले, घर में आए तो सास ससुर हैं, उनकी जिम्मेवारी संभालना है और करना ही है।
हाँ, अभी भी कर रहे हैं।
हाँ करना ही है और करेंगे ही।
जी जी।
अब तो और अच्छे से सोचते हैं कि सबसे हमको मुक्त होना है तो अच्छे से करके इन लोग से, जैसे पत्थर में हाथ फंसा हुआ है तो उसको तो प्रेम से ऐसे निकालेंगे तो, तो टूट फूट जाएगा हाथ भी।
हाँ, तो प्रेम से निकाले। जी।
कल जो आप बंदर की कहानी सुना रहे तो, तो बंदर उसमें फंस छोड़ नहीं रहा है, लेकिन हमें तो पता चल गया कि अब निकलना कैसे।
हाँ, सही है। जी, छोड़ नहीं रहा ना चने। हम्म। हाँ, सही है।
तो फिर उसी समय हमारे मायके में एक पूजा थी, उस पूजा में हम गए और जब वहाँ से आए तो नीलू यादव, आप बताए थे ना आपको, तो नीलू यादव जो थी वो अपना बना रही थी, मतलब पोस्टर लगाई हुई थी।
हाँ। जी जी जी।
बापूजी का उस समय ज्ञान का प्रचार प्रसार चल रहा था और बापूजी का वीडियो तो सुन रहे थे, सुन रहे थे वीडियो, हाँ उससे पहले वीडियो सुन रहे थे।
अच्छा। अच्छा अच्छा अच्छा। अच्छा, आप सुन रहे थे उससे पहले ही? ठीक है।
वो शिवा, वो शिवानी बहन के बारे में बापूजी बोले थे कि 2022 में शिवानी बोली है ना,
हाँ, कि एक ही घाट पे वो शेर क्या?
नहीं वो बोली थी कि 2022 में पूरा विश्व भारत विश्व गुरु बनेगा और लाइट हाउस बनेगा।
हाँ। लाइट हाउस बिल्कुल।
तो बापूजी इस पर बोले कि उसको सूक्ष्म वतन की आत्माएं रेंज मार करके बात बुलवाएगा, ये बापूजी इस वीडियो में बोले थे।
जी बिल्कुल। ठीक है।
तो हम वो वीडियो सुने, फिर और सारे वीडियो सुने, लेकिन मेरे समझ में नहीं आता था। हम सुनते तो थे, बापूजी का भी सुनते थे, लेकिन मैंने बुद्धि नहीं थी उसमें, प्रखर नहीं हुई थी, तो हम नहीं समझ पाते थे।
ओके। हाँ हाँ हाँ। तो इन्होंने पोस्टर लगाया तो फिर आपने क्या लिया?
पोस्टर लगाया, और पोस्टर लगाया तो एक गाड़ी से हम आ रहे थे, फोर व्हीलर था, तो फोर व्हीलर से हम लोग आ रहे थे <laughs> आ रहे थे तो सब लोग उतरा वहाँ कुछ पानी पानी पीने के लिए स्टेशन है, एक जहानाबाद जगह है जहाँ पर नीलू यादव जहाँ की है, तो उस स्टेशन पर हम लोग <laughs> पानी पीने के लिए सब लोग उतरा और वहाँ पर बापूजी का पोस्टर
हाँ। हाँ। अच्छा। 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 अच्छा।
और जो पोस्टर से जो वाइब्रेशन यहाँ टच किया और लग रहा है कि बापूजी के हम मतलब हम घुस जाएंगे उसमें, मतलब हम समाते जा रहे हैं,
अच्छा। ओ। अच्छा। जी।
सॉरी हम समाते जा रहे हैं उसमें, ऐसे हमें फीलिंग हो रहा है।
हम्म।
फिर हम मोबाइल था उस समय आ ही गया था ये वाला मोबाइल, स्मार्टफोन आ गया था।
अच्छा। अच्छा, स्मार्टफोन आ गया था। अरे वाह।
एक बीके भाई ही हमें दिया था कि ज्ञान, आप इतना ज्ञान अच्छे से समझती हैं बहन जी, से हम आपको एक फ़ोन दे देते हैं।
हाँ।
हम कि मेरे पास भैया पैसा नहीं है अभी, <laughs> बच्चों को पढ़ा रहे थे तो भैया थोड़ा सा प्रॉब्लम चलता था, तो हम बोले कि ये तो बहुत महंगा आता होगा, तो नहीं छः हज़ार का ही है, से हम आपको ऑर्डर कर देते हैं, मंगा देते हैं, आप फ़ोन ले लीजिए, से आपको उसमें मुरली वगैरह जितना भी है और मतलब अव्यक्त मुरलियों का पॉइंट हम भेजेंगे आपको, आप सुनिएगा।
अरे वाह। अच्छा। हाँ। हाँ जी। हम्म। हाँ। हम्म हम्म।
हम बोले कि ठीक है भेज दो, हम तुमको पैसा धीरे धीरे, हम एक बार नहीं दे पाएंगे, धीरे धीरे, तो वो दे दिया।
ठीक है।
तो फ़ोन हमारे पास थे और उसी से हम बापूजी का वीडियो जब सुनने लगे और
तो आपने तुरंत ही पोस्टर में से वो खोल लिया।
हाँ तो नहीं पोस्टर से जो वाइब्रेशन आए तो फिर सोचे कि अभी हम समझ ही नहीं पा रहे थे कि है कौन।
ठीक है।
पहले तो ये समझे ना कि अब तो इतने गुरु हैं इतने, लेकिन एक मोबाइल से वहाँ फोटो खींच लिए वो पोस्टर का।
तो मोबाइल से क्या किया आपने? वो फोटो खींच लिया? अच्छा, फोटो खींची, ओके, पोस्टर का फोटो खींचा, ओके।
हाँ, बेहद की param shanti, सोचो बोलो param shanti मिल जाएगी।
मिल जाएगी, ठीक है।
इसका फोटो खींचे, उसमें उसका यूट्यूब नंबर था, एड्रेस था, वो सारा दिया हुआ था, param shanti O R G dot com ऐसे करके कुछ था।
हाँ, एड्रेस था। जी जी जी। हाँ।
तो हमारे एक मतलब हमारे देवरानी की एक बच्ची है जो मेरे पास ही रहती थी, हम बोले कि श्रुति तो इस नंबर पे ना ये नंबर निकाल, हमें अभी चाहिए ये नंबर, कुछ तो है।
अच्छा अच्छा। अच्छा। अच्छा।
कुछ तो है, ऐसे हम बोले उसको, कुछ तो है बेटा, तो हम निकाल और हम ये सर्च करते हैं कि है क्या, हम इस नंबर पर फ़ोन करके बात करेंगे।
हाँ। अच्छा।
हम बहुत उस समय भी थोड़ वही बीके वाले को लेकर के बहुत उथल पुथल घर में चल ही रहा था। हमें लोग समझा रहे थे कि इतना अच्छा फैमिली तुम चलाती हो, इतना तुम्हारा घर में बड़ाई होता है, तो तुम फिर अब क्या करने लगी, तुम संन्यास क्यों ले रही हो, किस माने क्या कारण क्या है।
बराबर है बराबर है। ठीक है। ठीक है। अच्छा।
हम लोग हम कहाँ संन्यास, वो लोग समझ ही नहीं पाते थे कि हम क्या संन्यास ले रहे हैं।
अच्छा।
हम तो कुछ संन्यास नहीं ले रहे हैं, हम तो घर में रह रहे हैं, बच्चों को कर रहे हैं, सब कुछ तो कर ही रहे हैं, हम भगवान को ढूंढ रहे हैं, भगवान को हम याद कर रहे हैं, हम योग करते हैं, आप लोग क्यों नहीं समझ रहे हैं इस बात।
हम्म।
लेकिन वो लोग नहीं मानते थे, वो लोग हमको समझाने के लिए बहुत प्रयासरत रहे, लेकिन आज भी, आज तब सब मौन हो गए, अब सब मौन हो गए, क्या कि हम घर में रह के सब काम करते हुए अपना बापू जी को याद में रहते हैं, योग करते हैं, तपस्या करते हैं, अब कोई नहीं बोलता।
जी। हम्म।
लेकिन उस समय बहुत ज़्यादा था। उसी समय बापूजी में पकड़े, कई को वाइब्रेशन के द्वारा हमें पकड़े, और फिर जो निश्चय आया उसके बाद फिर बापूजी का वीडियो दनादन दनादन जितना वीडियो आते गए, उसके बाद आया कि परिवर्तन होने वाला है,
हम्म। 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 फिर आप आपने हमारा नंबर निकाला कैसे किया?
वही उसी से निकाला, उसके बाद निकाला, फिर आपसे बात की मैंने।
अच्छा। अच्छा मेरे से बात हुई पहले ठीक है।
हाँ, आपसे बात हुआ, माँ से बात हुआ, माँ भी से भी माँ बोले एक बार माँ से बात करा दीजिए।
अच्छा। हाँ।
और उसके बाद उस समय तक अक्टूबर प्रोग्राम खत्म हो गया था, 2017 के अक्टूबर प्रोग्राम खत्म हो चुके थे।
अच्छा। तो खत्म हो चुका अच्छा अच्छा।
तो आपने बोला कि नीलू यादव एक जहानाबाद की है, उन्हीं ने पोस्टर लगाया है और आपने उसका नंबर दिया, नीलू यादव का।
अच्छा अच्छा अच्छा। जी जी जी।
तो मेरी बुद्धि में आई कि हम तो परमात्मा से मिलने का मुझे अवसर नहीं मिला, भगवान धरती पर साकार में आया, हम तो मिले नहीं, तो जो मिला है
हम्म। ठीक है। उससे बात करके।
उससे एक बार मिले, वो भी परमात्मा के समान ही होगा ना, जो परमात्मा से मिले, जैसे है ना कहा जाता है रामचरितमानस में, जानत तुम ही तुम ही हो जाई, जो तुम्हें जानता है तुम्हारे समान हो जाता है, तो उसे जाना तभी तो उनसे मिला, तो वो तो उसी के समान होगा।
जी जी जी। हम्म। तुम्हारे जैसा हो जाता है। सही है। बिल्कुल। बराबर। फिर मुलाकात हुई उनसे?
हाँ, तो फिर गए जहानाबाद, उसके यहाँ गए, फिर बापूजी का एक फोटो दियो, और मैंने पागल की तरह, पागलपन, एक अंदर से पागलपन, कि अरे हमें तो मतलब इतनी खुशी, हम बताते थे भगवान आ गए हैं धरती पे, अब तो ये धरती नहीं रहेगी, और 2018 का कॉन्सेप्ट।
हाँ सही बात है। सही बात है।
<laughs> इतनी खुशी, इतनी उमंग, इतनी आनंद अंदर से, घर से निकलना बाहर, योग में एकदम दिन रात तपस्या, साग सब बच्चों को किसी तरह से खाना बना देना है और बस बैठ जाना है रूम में, दरवाजा बंद कर लेना है, अगल बगल वाले से ऐसे बातें करते थे,
अच्छा।
सबसे बातें बंद। अच्छा, बीके में भी जाते थे तो बीके के मुरलियाँ का पॉइंट सुनाते थे सबको कि ऐसे ऐसे ऐसे।
अच्छा।
अब तुम्हें लगा कि हम ये बातों में क्यों फंसे, हमें तो अब यहाँ से जाना है, तो हम अपना दरवाज़ा बंद कर लिए।
तो आप ठीक है, आपकी बात ठीक है, पर आपने वो बीके वाला पॉइंट थोड़ा क्लियर किया कि बीके में से क्या ऐसी चीजें नहीं मिली जो आपको ये पोस्टर देख के या फिर इसमें लगा,
हाँ। बीके में बीके में पॉइंट यही था भाई, सबसे पहला पॉइंट सबसे पहला पॉइंट था कि पाँच हज़ार का बलरामा वो हमें कभी भी रास नहीं आया।
क्या दिल में कमी लग रही थी? हम्म। राइट।
उसके बाद जहाँ संस्कार की बात होती थी, ये संस्कार बापूजी बोलते हैं ना बीके में जाकर संस्कार परिवर्तन, तो हमने पटना में जब रहते थे ना तो पटना के सभी सेंटरों पर हम जाते थे, कभी भोग लगने के उपलक्ष्य में, कभी कुछ कभी कुछ। तो हम वो चीज़ जो हम ढूंढ रहे थे, जो हमारी अंतरात्मा ढूंढ रही थी, वो चीज़ हमें मिलता ही नहीं था, वो चीज़ हमें नहीं मिला।
राइट।
हम योग करते थे तो भी हमको लाल लाइट से नहीं लगता था योग, मेरा योग कहीं और मतलब जाता था, हम अलग योग में चले जाते थे। वो इसमें हमको लगता है, आज लगता है कि मेरे आकारी बापूजी वो हमें बार बार डायरेक्शन देते थे। बाद में जब ज्ञान में बापूजी के आए तो समझ में आया कि डायरेक्शन तो हमारा यहाँ का था, वहाँ तो हमारा एक पाथ था जो हम वहीं तक गए। फिर दूसरा चीज, वो लोग शास्त्रों को झूठ बोलते थे।
हम्म।
शास्त्र हम बोलते थे शास्त्र कैसे, हम सब भाई सब रहता था तो वहाँ पर ज़्यादा तो मतलब जो भी माउंट आबू में बैठे हुए पढ़े लिखे तो हैं, लेकिन जो सेंटरों पर बहनें बैठी हुई हैं उसको न शास्त्र का अध्ययन है, वो लोग को केवल यही विश्वास दिलाया जाता है कि भगवान आ गए हैं, वो यहाँ विनाश होगा और तुमको बचा लेंगे। ये फेथ बैठ गया है,
हम्म।
ये फेथ है, ये विश्वास है। और इस विश्वास के कारण, और दूसरी चीज, छोटू राम बापूजी जो है हमारे, वो वो लोग को देते हैं, वो लोग को संकल्प जो भी करते हैं ना, तो वो लोग को संकल्प माया के संकल्प नहीं ना।
हम्म। हम्म।
सब बहुत सारी बहनें बोलती थी हमें तो घर बापू बाबा ने हमारा घर बनवा दिया, बाबा ने हमारे बेटे को जॉब दिलवा दी। तो हम सोचते इसलिए परमात्मा आया है क्या?
सही बात है।
परमात्मा क्यों है किसी को घर एक नौकर बना के हो एक बच हम हे भगवान मेरा ये करते वो करते, तो ये सब बातें हमें रास
परमात्मा को हम नौकर बना के रखे हैं, जब देखो अपनी इच्छा बना, हे भगवान मेरा ये कर दे वो कर दे। सही बात है। वो तो भक्ति मार्ग में भी हुआ हुआ, फिर ज्ञान मार्ग में भी वही बात हो गई।
ज्ञान मार्ग में भी वही हुआ। तो ये चीज हमें अंदर ही नहीं जाती थी, ये कैसे हो सकता है, ये कैसे हो सकता है।
हाँ। हम्म।
लेकिन जब बापूजी के वीडियो सुने तब लगा तो परमात्मा तो इसके लिए आया है, परिवर्तन के लिए आया।
हम्म।
वो नहीं आया किसी भी किसी को घर बनवाने, किसी का बेटा का जॉब दिलवाने, वो तो हमारे कर्म है।
जी।
जो हमारे कर्म घर, हम किसी को घर में दान में दिए होंगे पिछले जन्म में तो घर बन जाएगा।
हम्म।
बेटा मेरा वो आया जिसे मैंने <laughs> लिया, ये सब तो कॉन्सेप्ट क्लियर थे कि जो बेटा तो वही बनता है जिसे हम कर्ज लेते हैं या फिर दिए हुए होते हैं।
हाँ। अच्छा, ऐसा होता है, मुझे नहीं पता।
हाँ, ये कॉन्सेप्ट है। अब बेटा वही बन के आएगा, ऐसे कोई बेटा नहीं बनेगा।
अच्छा। अच्छा।
कैसे बनेगा?
फिर से बताइए कॉन्सेप्ट को।
आप बेटा वही बनेगा जिससे आप या कर्ज लेके आए हैं।
अच्छा।
तो वो आपको लेगा आपसे।
अच्छा सेवा उससे करनी पड़ी।
लेकिन हाँ उसको हमको करना पड़ेगा।
ये गजब की बात है मैंने पहली बार ही सुनी इतने सालों में कभी हमने चर्चा भी नहीं की।
हाँ और बेटा जो आपका बेटा बनेगा और जो आपको सेवा कर रहा है तो आपने उसको बहुत सेवा की है पिछले जन्म में तो बेटा बन के आपका सेवा करने आएगा।
हाँ। हाँ। ओ। अच्छा सेवा ली है तो सेवा कर।
कहे कि दूसरा या तो धन आप दूसरे को दीजिएगा, बिना कहे नहीं दे सकते, उससे मोह हो जाता है। कहे कि हमारा वो बेटा है, लगता है दुनिया का जो माया है ना, वो बेटा के रूप में आता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम माया दिए उसको, माया लेने हमसे आ गया। अब हमें लग रहा है कि हमसे क्यों ले रहा है, हमें क्यों परेशान कर रहा है। अरे वो करेगा ना, क्योंकि हमने उससे लिया है। क्योंकि एक कॉन्सेप्ट तो श्रीमद क्या
ये कौन से कहाँ से सीखा आपने? कहाँ से पता?
हम एक भागवत पुराण में कहानी है।
अच्छा बताइए।
जैसे जब अर्जुन को मोह हुआ अभिमन्यु के प्रति, तो अभिमन्यु के प्रति मोह हुआ तो वो बोला, बहुत मतलब दुखी था ना अर्जुन कि अभिमन्यु मारा गया।
हाँ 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 हाँ
तो भगवान कृष्ण बोले कि कौन था जिसके लिए तुम इतना दुखी हो रहे हो?
हाँ
तो बोले कि अरे वो मेरा बेटा था, आप नहीं जानते।
हाँ।
अथी क्या नाम था, कृष्ण नहीं बोलते थे, क्या सखा, कुछ ऐसा कुछ शब्द था, कुछ भी है कि आप नहीं जानते।
कृष्ण भगवान। हाँ सखा बोलते हैं। हम्म।
तो नहीं पार्थ, वो तुम्हारा कोई नहीं था,
हाँ।
वो तुम्हारे से हिसाब चुकता करने के लिए आया था,
हाँ ये तो हम ये तो हम कई बार चर्चा की है। जी।
वो चुकता करने आया था। और तब बोले कि तब भी उसको विश्वास नहीं हुआ।
अच्छा फिर उनको आत्मा थी वहाँ लेके गए उनको।
तो जहाँ उसकी सोल थी तो भगवान वहाँ उसको लेके गए।
जी जी जी।
तो वो बोला कि इसे कौन, ये तो दो तीन बार कहानी, आप दो तीन कहानियां ऐसे सुनाए हैं, आप दो तीन कहानियां सुनाए हैं, एक राजा की भी कहानी बहुत सुनाए हैं जब आप podcast में सुनाए हैं ना अथी, हाँ, तो छोटा छोटा बच्चा है, तीन रानियां की कहानी, तीन रानी जिसको एगो के जहर पिला दिया था।
अच्छा। हाँ वो तो चर्चा हुई हमारी। हाँ हाँ हम्म। जी वो छोटा बच्चा मर जाता है तब की बात है। हाँ तीन रानी की जहर पिला दिया बच्चे को। बिल्कुल।
तो सारे हिसाब किताब है। ऐसे कोई किसी को ना जहर दे सकता है, ना किसी को अमृत दे सकता है।
हम्म। बिल्कुल।
वो हमारे कर्म हैं, हमारे प्रारब्ध हैं, जो रात में हो रही थी बात ना, कह रहे थे प्रारब्ध, तो प्रारब्ध है वो बन के आएगा मेरे सामने।
हम्म हम्म प्रारब्ध।
वो छोटा रूप में आए, हो सकता है हम परमात्मा के याद ज़्यादा करता हूँ तो उसका रूप छोटा हो जाए, या फिर परमात्मा को हम कम याद कर रहे हैं तो रूप बड़ा हो गया, लेकिन आएगा जब। लेकिन जब ज्ञान हो जाता है तो उसे हम स्वीकार कर लेते हैं, और जब ज्ञान नहीं रहता है तो हम उसे बेचैनी होती है, तड़प होती है, ऐसा क्यों?
बहुत सही। हम्म।
हम रोते हैं, गाते हैं, बजाते हैं, दस लोगों को बताते हैं, और वो वाइब्रेशन दस को बाद जब हम हम तकलीफ होता है तो हम अनंत भाई को बताए, उसको बताए, उसको बताए, तो सोचिए कि और वो बढ़ गया।
वापिस आते हैं वो कहानी पे जहाँ पे हाँ कम पड़ रहा है?
अच्छा ठीक है
हाँ। तो हाँ बोलिए।
तो जो बीके की बात थी कि भाई आपने वहाँ से पाँच हज़ार वर्ष का वर्ल्ड ड्रामा था तो वो आ, आपने फिर रूम बंद कर दिया वहाँ से मैंने आपको चेंज कर दी बात।
हाँ। जी, रूम कर दिया बंद और उसके बाद कोई हमारे पास आए तो फिर बच्चे लोग बोले कि मम्मी तो योग में है, उसको तो पता नहीं क्या सुन लिया है, बोले ये तो धरती रहने वाला नहीं है, परिवर्तन होने वाला है।
हाँ बताए। योग में। हाँ।
ये बोले बोल दी थी बच्चों से, बोली थी बेटा अब ये सब कुछ नहीं रहने वाला है, तुम लोग पढ़ाई लिखाई करो ना करो हमको कोई विशेष अंतर नहीं पड़ता।
हाँ।
ऐसे हम उसके पढ़ाई के पीछे पागल रहते थे ना। अब वो लोग देख रहा है कि मेरे पर तो ये लोग केयर केयर ही नहीं करती, पढ़ के आ रहे हैं, खाना खिला देती है, उसके बाद अपना रूम में घुस जाती है।
हाँ। अच्छा।
तो पूछ बच्चे बड़े हो गए थे, बच्चे बड़े थे तो मतलब अभी सब जॉब में है तो उस समय बड़े तो होंगे ही ना।
जी जी जी। हाँ जी हाँ जी। छः साल बड़े।
तो बोले कि अब मम्मी नहीं मिलेगी किसी से, नहीं मिलती। अब अगल बगल वाले बोले क्या हो गया इनको, कहाँ जाना है, क्या करने लगी, मतलब पूरा उस मोहल्ले में, मोहल्ला के लोग हमें जानते थे, अच्छे से जानते थे कि मतलब ये अच्छी एक है महिला जो अपना काम करते रहती है। कोई हमारे साथ नहीं रहता था भैया, हम अकेले चार बच्चा को लेकर के पटना में रहते थे।
आपके चार बच्चे हैं?
नहीं, दो बच्चा मेरे देवर के हैं और दो बच्चे मेरे थे।
अच्छा दो आपके। ओके।
वो चारों को लेकर के हम शिक्षा दीक्षा के लिए पटना में लेकर के एक रूम रहते थे, मतलब एक फ्लैट लेकर के और लोग करके रहते थे।
बराबर है।
तो हम अपना सारा काम अकेले ही करते थे, सब्जी लाने से लेकर के गैस लाने तक वो सारा काम हमें खुद ही करना पड़ा।
हम्म हम्म। हाँ हाँ।
मेरे हस्बैंड जाते थे कभी एक दो महीना पर पैसा दे के आ गए, या फिर ऑनलाइन जब ट्रांसफ़र का चला तो ऑनलाइन ट्रांसफ़र कर दिए। और जब बीके में चले गए तो उसके बाद वो और कमाना जाना बंद शुरू कर दिए।
अच्छा। हम्म।
तो इसलिए हमें अकेले ही स्ट्रगल करना पड़ता था। उसमें बीके सेंटर जाना और जाते रहते थे ना बीके के सेंटर पर।
अच्छा। तो आप माउंट आबू भी हो गए थे?
अब माउंट आबू भी गए।
अच्छा बाबा मिलन होता था उस वक्त क्या नहीं है?
नहीं, उसी समय बाबा 2015 के बाद बाबा उसी समय हुआ था, उसी समय, हाँ उसी समय जब चली थी ना वानिया कि बाबा आया है दिल्ली, दिल्ली में आया है, हाँ दिल्ली में मधुबन, मधुबन में बाबा,
हाँ वो चले गए थे। अच्छा आप गए थे उस वक्त? वाणी चली थी। हाँ अहमदाबाद हाँ दिल्ली मधुबन की बात कर रहे थे। दिल्ली में मधुबन मधुबन में दिल्ली दिल्ली। हाँ हाँ सही है। ठीक है।
हाँ उसी समय हम, जी उस समय हम गए थे।
तो उस वक्त आप वहाँ थे। ठीक है।
और वही 2015 की बात है, 2016 में फिर बापूजी का वीडियो सुनने लगे।
अच्छा फिर बापूजी का ज्ञान मिल गया।
हाँ
तो बापूजी का जब ये कंसेप्ट आपने सब सुना कि पाँच हज़ार वर्ष का वर्ल्ड ड्रामा नहीं है विनाश नहीं होगा परिवर्तन होगा तो ये बातें आपको कैसी लगी?
ये बात हमें मतलब लगा कि जैसे हम ये सब जानते हैं, ऐसे हमें धीरे धीरे, ऐसे हमें धीरे धीरे आने लगा अंदर।
आप जानते हैं। हम्म। जी।
हमको लगा कि हाँ मतलब पढ़ाई लिखाई में कुछ तो पढ़े लिखे थे ना, विज्ञान का कुछ तो थोड़ा बहुत समझ बापूजी के द्वारा और आने लगा, कॉन्सेप्ट क्लियर होने लगा।
जी। हाँ कॉलेज की ये तो चलता है दिमाग तो ज़्यादा।
हाँ पढ़ते थे, पढ़ते थे और हमें अध्ययन करने का मतलब थोड़ा शौक आज तक है, अभी भी हम कुछ कुछ पढ़ते रहते हैं, कुछ कुछ सर्च मारते रहते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
तो बापूजी का देखते हुए भी हम कोरिलेट करने के लिए कि कहाँ कितना लोग जागृत हो रहा है, हम सबको उसी रूप में देखते हैं कि हर जगह बापूजी के द्वारा ही जागृति हो रही है, चाहे वो कितना भी अलग सेंटर चला रहा हो।
जैसे पीएमसी वाले हैं, आप बात आई तो पीएमसी वाले का, पीएमसी वाले जो है, जो क्या नाम है उनका, पत्री जी, तो पत्री जी का भी है तो उनका भी कॉन्सेप्ट हमको बहुत अच्छा लगता है।
हम्म। पत्री जी का।
वो चाहे वो फाइव डी का ही बात करते हो, लेकिन फाइव डी तक की बात तो कर रहे हैं। ब्रह्मा कुमारी वाले तो फाइव डी का भी बात नहीं करते,
<laughs> सही है।
वो तो फाइव डी का भी बात नहीं करते, आत्मा का भी वो लोग बात करते हैं, फाइव डी का बात करते हैं।
हम्म।
और अभी तो एक एक प्रवीण भाटिया है जर्मनी के,
जी वो फाइव डी परिवर्तन की बात।
परिवर्तन की बातें करते हैं और ये भी बोलते हैं कि ऊपर की जो दुनिया है वो ऐसी दुनिया है जहाँ जीवन और मरण से मुक्त जो दुनिया है।
हाँ। बराबर है।
तो वो तो बापूजी का ही ज्ञान है ना, वो छोटे रूप में है।
हाँ बिल्कुल।
बापूजी को तो
वो तो <clears throat> देखो मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि जैसे ये सब मैं इनका नाम नहीं लेता, पर मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ कि दुनिया में भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं, क्योंकि सूक्ष्म जगत से उनको डायरेक्शन मिलता है तो वो उस पर चर्चा कर रहे हैं।
चर्चा कर रहे हैं,
तो ये सब जो है वो क्योंकि उनका सोर्स हाईएस्ट ऊपर का तो हो या नहीं वो तो राम जाने, पर सूक्ष्म दुनिया के द्वारा ये सबको मैसेज मिल रहा है और दुनिया में बहुत सारे लोग इसी पे बात कर रहे हैं।
राम जाने मिल रहा है, इसी पे बात कर रहे हैं। मतलब ये बात आ रही है दुनिया में,
आ रही है और ये बात बीके में नहीं हो रही है।
और ये बात भी कभी नहीं है। हम ये लग, ये हमारा कहना है कि हम ये कहना चाह रहे हैं कि जो बातें,
हम्म। पर ये सब बातें तो अठारह के बाद ही चली है, जब से बापूजी ने परिवर्तन के बाद ना।
हाँ वही तो कह रहे हैं कि बापूजी जब परिवर्तन की बातें कर शुरू किए तो एक कॉन्सेप्ट दुनिया में जाने लगे,
हाँ। जाने लगा परिवर्तन का।
तो हमें लगता है कि वो काम चाहे उनसे जुड़े या नहीं जुड़े, लेकिन वो एनर्जी का, कल हम एक शब्द बोले थे कि हम सब एनर्जी बीइंग हैं।
हम्म। बिल्कुल।
ये शरीर तो केवल एक जैसे गाड़ी है, इंजन है, तो वो सब पार्ट पुर्जे है, लेकिन हमारे अंदर क्या पड़ा हुआ है, वो एनर्जी पड़ा हुआ है, हम सब एनर्जी।
हम्म।
तो वो एनर्जी भी तो सब फैल रही है ना। अब जैसे param shanti का वाइब्रेशन हम फैला रहे हैं तो बहुत लोग param shanti की बात, जैसे आचार्य प्रशांत की बातें आप करते हैं, हम उनका भी कभी सुनते हैं, कभी कभी सुन लेते हैं, जैसे आता है ना वीडियो आ गया सामने, तो हम देखना चाहते हैं कि बोलते क्या है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। जी जी जी। जी मैं भी।
हाँ, इसलिए ये नहीं कि हम उस पे संस्थान,
जी। ना ना हमें तो अच्छी मैसेज हो तो सीखना है और अच्छा लगे तो प्रमोट करना है, इसमें क्या है।
हाँ हमें तो कहीं से प्रमोट करना है उसको, हमको कोरिलेट कोरिलेट करके उस ज्ञान को हमें सीढ़ी मिले।
जी जी हम तो हमें तो सनातन की कोई भी बात हो हमें तो आगे प्रमोट ही करनी है, सीधी सी बात है।
सनातन क्या है उसको समझने के लिए हम गहरे से गहरे उसको सर्च करेंगे तभी तो समझ।
हंड्रेड परसेंट हमें तो हर टॉपिक चाहिए।
हमें तो हर टॉपिक चाहिए ना, हम बोल कैसे पाएंगे फिर?
बिल्कुल। हंड्रेड परसेंट
आने वाला समय जो है वो हमारे पास लोग आएंगे, उसे कैसे हम जवाब दे पाएंगे?
बिल्कुल। एक से एक लोग आ रहे हैं इंटेलिजेंट और उनको हर कंसेप्ट हमें देना है।
वही तो देना है ना, क्लियर करना पड़ेगा ना।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
तो हम जब तक किसी का, केवल बापूजी से नहीं क्लियर होगा, बापूजी बहुत हाई लेवल की बातें करते हैं, वो उस स्तर की बातें हम केवल कह देंगे तो ऊपर से नीचे निकल जाएगा, ऐसे निकल जाएगा जैसे उसको कुछ समझ में नहीं आया।
उनके तो बात ही कुछ वो क्योंकि एक आम इंसान तो समझने के लिए उसको समझ, वो ही बापूजी को समझ सकते हैं जिनका उनका आत्मा का उनसे कनेक्शन है, वो जान ले।
उसको बेसिक नॉलेज कनेक्शन भी है और जो हाँ
जैसे आपने पोस्टर देखा और वो स्मृति जागृत हो गई और वो स्मृति आपको खींच के ले आई, बस।
खींच के ले आई, वो तो अलग चीज है।
नहीं तो एक पोस्टर देख के हाँ
वो तो मतलब समझिए एक चमत्कार, उसको चमत्कार ही आप कह सकते।
चमत्कार टाइप। हाँ बिल्कुल।
हम कहाँ मतलब
हम भी यही सोचते थे कि भाई ये पोस्टर वगैरह हम लगवाएं param shanti के, या उस वक्त 2017 में बहुत लोगों ने बहुत कुछ लगाया, सो उसे इतना किया पर पता नहीं फ़ायदा हुआ कि नहीं हुआ। पर आज मुझे लग रहा है कि देखो आपके लिए जो बहन ने किया वो बहुत अच्छा हुआ, और आज आपको ये रास्ता वैसे तो मिल ही जाता, कोई ना कोई रूप से मिल ही जाता, लेकिन एक निमित्त बना है काम सेवा का।
हाँ, कोई ना कोई रूप में से मिल जाता, लेकिन एक निमित्त तो बना ना, वो निमित्त तो बना। आज वो पता नहीं कहाँ है, कहाँ है मेरी वो बहन, उसे कोई कांटेक्ट नहीं होता मेरा, लेकिन हमने तो उससे पाया ना, वो निमित्त तो मेरी मेरे लिए बना।
जी। हम्म। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल, वो तो इसीलिए तो कहते हैं ना कोई भी कर्म फेल नहीं होता। जो आज हम करके जा रहे हैं हो सकता है आने वाले समय में लोगों को काम है, किसी का कल्याण हो, हाँ ना रहे, इससे क्या फर्क पड़ना है।
आने वाले समय में वो हम रहे ना रहे, ये शरीर रहे ना रहे, इसे कोई फर्क नहीं पड़ता।
अपने अपनी ड्यूटी की ओर गए तो क्या सही है।
हमें ड्यूटी करना है, हमें बता देना है।
हम्म।
हमारे हस्बैंड बोलेंगे अरे तुम जो बोलती हो किसी को समझ में आता है?
<laughs>
<laughs> तुम पता ना किस ब्रह्मांड की बात करती हो।
अच्छा।
हम बोले कि देखिए हम बोल देते हैं, मेरी देवरानी वगैरह है ना, तो ज्ञान को नहीं समझ सुन लेती है बेचारी,
हाँ। हाँ, लेडीज तो बेचारी सुन लेगी कि कुछ रिएक्शन नहीं देगी, लेकिन पुरुष का अहंकार कर, ये क्या बोल रही है।
ये क्या बोल रही हो तो तुम ये मतलब कि कभी कोई बोलती रहती हो, कोई समझता है तुम्हारे बात को?
हाँ। हाँ।
हम बोले कि आप नहीं समझ।
वो गए थे क्या बीके में आपके हस्बैंड?
कौन वो नहीं, कहीं नहीं गए, यहाँ आए हैं एक बार शुरू में, जब अठारह दो हज़ार अठारह में जब बीके से हम निकले ना, और जब यहाँ आए शुरू बार में, तो हम उनको बोले कि देखिए आप देख लीजिए कि हम कहाँ जाते हैं, कैसे वायुमंडल में जाते हैं, कौन लोगों से मिलते हैं, ताकि आपका विश्वास, कहे कि आपके बिना हम फिर यहाँ अभी नहीं कर सकते काम।
आए हैं? अच्छा, तो देखने आए होंगे आश्रम की क्या है। हाँ जी बिल्कुल सही है। हाँ हाँ बिल्कुल सही है। हाँ बराबर है।
अभी हमें यहाँ आना है, हम तो वर्किंग लेडीज हैं नहीं कि मेरे पास पैसा भी है, हमें किसी से सपोर्ट लेकर के यहाँ आना पड़ेगा, तो हम उसको विश्वास में नहीं लेंगे तो फिर वो मेरा काम नहीं होगा।
जी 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 सही है, लेके ही आना पड़ेगा, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही बात है,
हमें आगे बढ़ने के लिए तो हाँ पारिवारिक सहायता तो लेनी पड़ती है ना, तो इसके लिए उनको हम ले आए थे।
विश्वास देना पड़ेगा। हम्म।
और उनको बापूजी का मतलब उनको कुछ अनुभव भी हुआ, लेकिन ज्ञान का वो नहीं, अभी नहीं है, लेयर नहीं खुला है।
हम्म।
param shanti के वाइब्रेशन तो चलते रहते हैं, जिस दिन होना होगा उस दिन हो जाएगा, हम उसके पीछे भी नहीं भागते, हमें खुद के पर वर्क करना है।
हम्म। ये तो है। हम्म।
हमें बार बार लगता है हमें वर्क खुद पे करना है, जितने नीचे जा रहे हैं, जितने अंदर जा रहे हैं, मेरे अंदर से वो सब और लगता है कि इसको करना है, इस पर करना है, इस पर करना है। कहे कि देखिए भैया, एक चीज़ हमें कहना चाहूँगी इस प्लेटफॉर्म से, कमियां हमारे अंदर, बापूजी तो पावर दे रहे हैं, लेकिन टकरा रहा है हमारे में ही, वो टकरा के बाहर वायुमंडल में जा रहा है और वायुमंडल निगेटिव पड़ी है, वो कर रहे हैं और वो और ग्रो कर रहे हैं। जिस जिस तरफ पावर तो रावण को भी दिया गया था ना, रावण ने उस पावर को मिस यूज कर दिया, राम ने उस पावर को सही तरीका से उसको मारने में यूज किया, लेकिन वो भी तरीका सही नहीं था।
बराबर है, बिल्कुल।
लेकिन हमें बापूजी ने क्या बताया, सुर को असुर बनाना है, असुर को सुर बनाना है।
तो हम जब तक उस लेवल तक अपने पर काम नहीं करेंगे, कहे कि एक एक आत्मा हमें लगता है, हम बापूजी के ही वाणी बोल रहे हैं, हमारे नहीं, हमारे शब्द नहीं है, कि एक एक आत्मा बहुत ही वैल्यूएबल है जो बेहद के ज्ञान में आया है।
जी। हम्म। बिल्कुल।
और सभी आत्मा, सभी आत्माएं जितनी भी अभी हम ज्ञान में चल रहे हैं और जो भी समझ पा रहे हैं बापूजी के ज्ञान को, जितना जिस लेवल तक हम, आप ज़्यादा समझ पा रहे होंगे, हम जिस लेवल तक समझ रहे हैं, उस लेवल से हमें यही लगता है कि हम अपने कमियों को दूर करके, और बापूजी बार बार बोलते हैं param shanti, सोचो, तो हम अंदर से सोचे कि हम कितना परम शांत हुए हैं।
बराबर है।
देखें, सर्च करें खुद को। हम आपको नहीं देखे कि अनंत भाई कितना परम शांत हुए, हम आपको देख ही नहीं सकते, काहे कि वो उस लेवल की बात है जहां हम नहीं देख सकते, वो दिव्य दृष्टि हमें नहीं है। बापूजी को है, हमें देख रहे हैं। छोटे राम बापूजी हमारे साथ, आकारी बापूजी हमारे हमारे हमेशा बायोग्राफी ले रहे हैं, उनके पास हमारा मैप है, लेकिन हम सभी आत्माओं एक दूसरे को नहीं देख सकते,
हम्म।
काहे कि स्थूल में हम सब फंसे हैं।
बिल्कुल।
तो उसको उजागर करने के लिए हम बापूजी जैसा कभी बन नहीं सकते। पहली बात, बापूजी ने कॉन्सेप्ट ये मेरे रहता था हमेशा कि हम बापूजी के जैसे तो बन नहीं सकते कभी, बापूजी से हम गुण ले सकते हैं, जो हम हैं वो तो बन जाए। इस पे आप कुछ बताइए, इस पे बताइए, आप कुछ बताइए, हम जानना चाहते हैं कि क्या है, गलत है या सही।
हम्म। ये तो देखो बापूजी ने अपने वीडियो में ही बताया है, तो ये बात तो उसको वहीं छोड़ देते हैं, क्योंकि अभी हम आपके podcast की बात कर रहे हैं तो वो हम उसी की बात करेंगे।
हाँ, बोल पूछिए कुछ।
ये बातें तो हम आगे करते रहेंगे क्योंकि ये तो हमारा काम ही है करना।
जी जी जी
लेकिन फ़िलहाल ये हम ये जानना चाहते हैं कि उसके बाद जीवन में क्या चैलेंजेस आए और कैसे आप उससे आगे निकले, और 18 के बाद जो आपके जीवन में हुआ।
हाँ, तो अठारह के बाद तो फिर अठारह के बाद जो रात में बापूजी का जो था कि आज अठारह चार बजे मॉर्निंग तक परिवर्तन हो जाएगा, तो हम अपना चार बजे भोर से अपना मोबाइल को ऑफ, चार बजे शाम से मोबाइल ऑफ कर दिए।
हम्म।
नहा धोआ के वाइट ड्रेस पहन के एक रूम बनाए हुए थे, उस रूम में जा कर के अपना बैठ गए।
हम्म।
बच्चे सब आके घेर लिए मेरे को, मम्मी तुम मत जाओ, क्यों जाना चाह रही हो? हम बोले बेटा हम कहीं नहीं जा रहे, जाएंगे तो सभी जाएंगे, हम वो पावर जब आएगी ना तो सबको लेके जाएगी, हम स्पेशली नहीं जा रहे हैं, लेकिन पावर हम ही को लेना पड़ेगा और हमसे ही स्पीड होकर के पूरी दुनिया में फैलेगी, ऐसा मतलब जो ज्ञान है।
हम्म।
तो फिर वो लोग को ज्ञान नहीं,
वो तो बुद्धि वही की है, तो इतनी बात समझ में
हाँ, तो वो लोग हमें वहां पर बैठ गए, वो लोग भी, वो लोग भी मेरे पास बैठ गए। अनंत भाई अठारह तारीख के वो रात में पावर तो आई, वो मैंने साक्षी बहन से भी बात किया था तो मैंने बताया, पावर आया, पूरा पूरा बॉडी हिला, लेकिन वो इन रखने का पावर मेरे अंदर नहीं था ना, वो तो नहीं हुआ, क्योंकि बापूजी बोले कि सब सोख लिया, लेकिन पावर जरूर जिसने भी उस साइलेंस के अवस्था में गए, जो भी थे आत्मा, उस सबने थोड़ा बहुत महसूस किया हो। और उसके बाद सुबह हमारे घर के अगल बगल के लोग आ गए कि गए नहीं, क्या हुआ? हम बोले कि हम चले गए, वहाँ शरीर से नहीं जाना है, बुद्धि से जाना है। ये हमको आ गया उस समय बापूजी द्वारा इस बुद्धि में आया कि हमें शरीर से तो अभी जाना ही नहीं है, बुद्धि से जाना है, और बुद्धि हमारी उपराम हो गई।
हम्म।
और उसके बाद फिर पीछे मुड़ के हमने कोई कुछ बोला, हम ध्यान नहीं दिए, छोड़ दिए। जिसको जो बोलना है, जिसको जिसको कुछ समझ ही नहीं, उससे हम क्या बात करें।
हम्म।
ज्ञान के एबीसीडी पता नहीं तो हम उससे क्या कहें, कैसे समझाएं, तो हम छोड़ दिए।
हम्म।
फिर हम अपना लेटगो किए और उसके बाद वीडियो, बापूजी की वीडियो आने लगे, बस वही सुनते सुनते सुनते, लेकिन दैनिक जीवन अपना दुनिया के बातों में फंसने का खत्म हो गया। अब किसी के बात में नहीं फंसते, किसी के बात को लेते नहीं। परिवर्तन अपने में हुआ, स्वयं में हुआ।
बिल्कुल।
अब जो दुनिया की बातों को लेकर कभी दुखी हो जाते थे, कभी रोना गाना होता था, वो सब बंद हो गया। कुछ कुछ बोलता है परिवार में है पूरे हमारे,
लेकिन मैं आपको बताता हूँ 2018 से जो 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 मेन जो आत्माएं हैं उन सभी में एक ऐसे, उन सभी लोगों ने एक ऐसा एक्सपीरियंस किया कि वो एक्सपीरियंस जो है वो जीवन मुक्ति का एक्सपीरियंस उस वक्त से शुरू हुआ कि भाई अब हम लोग जो है वो जाने वाले हैं या जाएंगे, तो मतलब वो जो खुशी और वो जो हमें आया ना कि इस इस जीवन से हमारा वो हो गया।
शुरू हो गया। हाँ हाँ, गो हो गया। जो पिछले जीवन थे ना, पीछे जो बैक देखते, हाँ
हाँ जो हाँ वो जो बंधन हमने रखे थे ना कि अरे नहीं हमने छोड़ना है, हमें तो नहीं छोड़ सकते, हम तो नहीं जा सकते, वो हमने प्रैक्टिस की कि भाई अब हम जा सकते हैं।
नहीं जा सकते। हाँ, धीरे धीरे प्रैक्टिस आने लगा ना, धीरे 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 वो जब ध्यान योग की बढ़ने लगी, बढ़ने लगी, सब कुछ बढ़ने लगा, तो वो छूटते चला गया, वो अपने आप छूटते चला गया।
हाँ हाँ प्रैक्टिस बहुत अच्छी प्रैक्टिस हुई। हम्म तो वो एक परिवर्तन की एक प्रोसेस थी जो हमारे भीतर शुरू हो चुकी थी, और जो शुरू हुई उसने हमारे इस भौतिक जगत के या इस धरती लोक के जो भी बंधन है ना वो अठारह में ही कटने शुरू हो गए, और उसके बाद से जो है हमारे अंदर परिवर्तन का और स्टेज आगे बढ़े हम, बहुत बड़ा वहां से वहीं से शुरुआत हुई, अठारह से तो शुरुआत हुई है, परिवर्तन की शुरुआत हुई है,
शुरू वही तो बोले कि शुरू हो चुकी, अठारह में ही कटने शुरू हो गए, बढ़े बढ़ा, बहुत बढ़ा, बहुत बढ़ा। हाँ, शुरुआत ही हुई थी। अब बापूजी के ज्ञान भी सूक्ष्म से सूक्ष्म होते चला गया। बापूजी भी सूक्ष्म ज्ञान
बहुत सूक्ष्म हुआ। इतना ज्ञान जो अठारह के बाद मिला है, ये तो ज्ञान उस वक्त तो नहीं दिया क्योंकि शायद उस वक्त जरूरत नहीं थी इतनी।
वो पहले नहीं था, पहले के पीढ़ी में उतना ज्ञान नहीं था। हाँ, ना ना, हाँ, जैसे बापूजी तो देख रहे थे ना कि हमारे बच्चे किस लेवल के हैं और कैसे कितना ही समझ पाएंगे हम उसको।
हम्म जी हाँ
ज्ञान मतलब क्या, ज्ञान भी एक एनर्जी है ना, तो हम उस ज्ञान को लेने की क्षमता हमारे अंदर होगी तो तो बापूजी बहुत, अब जैसे क्यों नहीं समझते बाहर वाले लोग जो ज्ञान को नहीं समझते, उनके पीछे क्या कारण है?
बिल्कुल। हम्म हम्म
उनके पीछे क्या कारण है?
ये ज्ञान तो बहुत भगवान को तो सभी चाहते हैं, सभी पाना चाहते हैं, पूजा सब कोई करता है, मंदिर में सब कोई जाता है, सब लोग दुख से निवृत्ति चाहती है। कौन नहीं चाहता? कोई चाहता है कि हम दुखी हों? लेकिन फिर भी उसको बोलिएगा कि दुखी अगर आपके कुछ तकलीफ है तो आप केवल param shanti बोलो ना, आपके आधे दुख तो ऐसे ही कट जाएंगे। लेकिन नहीं बोलेंगे वो, ये param shanti क्या है, param shanti से क्या होगी, नहीं समझते, वो भी नहीं लेते। ये अमृत को लेने का भी बुद्धि नहीं है ना।
एक्चुअली उनकी खोज नहीं हुई ना शुरू।
इसी तरह हमारी भी बुद्धि नहीं, नहीं उसी तरह हम हम उनको नहीं कह रहे हैं, वो सही है अपने जगह पर, वो अपनी जगह सही है।
बिल्कुल वो सही है अपनी जगह।
उसी तरह हमारी भी बुद्धि नहीं थी।
हम्म
तो जैसे जैसे हमारी बुद्धि बापूजी द्वारा प्रखर होती गई, उनके ज्ञान से हम मानते गए। एक तरह से समझिए कि उन्हें उन्होंने ही हमें ये किया, हमारी आत्मा को रगड़े, रगड़वाने का काम बापूजी ने किया ज्ञान के द्वारा।
हम्म।
धीरे धीरे ज्ञान जैसे जैसे हमारी समझ में आई, आज जो बात हो रही है सिविलाइजेशन की, अगर आज से पाँच साल सात साल पहले ही बात हो गई होती तो शायद हम नहीं समझ पाते उस बात को, सिविलाइजेशन का क्या, किस तरह से हम सूर्य का पावर ले करके और सूर्य माने पूरे ब्रह्मांड को में हम जा सकते हैं, तो वो चीज नहीं समझते कैसे होगा ये।
हम्म।
तो सारी बातें जो है ना, जैसे जैसे समय बीतते जा रहा है हम और प्रखर होते जा रहे हैं। ये तो बात है।
ये तो शुरुआत हम देखो ये सूक्ष्म शुरुआत हो गई थी अठारह से।
अठारह से जी
जो उससे पहले से जुड़े हैं उन लोगों ने अपने जीवन में बदलाव अठारह से ही देखा है।
बहुत बहुत बदलाव।
हाँ और वो जो शुरुआत हुई ना वो आज तक इतनी सूक्ष्म होती जा रही है और होती जा रही है कि आने वाले समय में पता चलेगा कि ये शुरुआत कब से हुई ये बात।
हाँ, अठारह से ही शुरुआत हो गई और वायुमंडल में जा रहा है, param shanti के भी कॉन्सेप्ट जा रहा है।
तो ये बहुत ज़रूरी बात थी। हम्म।
कल शिवानी बहन का कोई वीडियो था, लाइव आ रही थी, तो उसमें लिखा हुआ था, वो एक रेणु वाला बहन है ना, तो ब्रह्मा कुमारी से जुड़ी हुई थी ना, तो वो अभी भी उस संगठन से जुड़ी हुई है, तो उसमें लिखा हुआ था कि param shanti प्रदान करने वाले शिवानी बहन, ऐसा कुछ आया था।
हम्म। हम्म। जी। हाँ। अच्छा।
हाँ, वो हमें दिखाई।
चलो कमाल है मुझे भी भेज देना व्हाट्सएप पे अगर आया है तो।
हम बोलेंगे उनको, हमको बोलेंगे, हम बोले थे कि इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए, हम उनको बोले थे।
हम्म। चलिए वो तो किसी ने पोस्ट बना दी होगी पर अच्छी बात है देखो हाँ।
हाँ हाँ, ना ना, जैसे कॉन्सेप्ट तो गया ना, कहाँ से गया ये, जा कहाँ से रहा है, ये सिर्फ वायुमंडल में जा रहा है।
हम्म, बिल्कुल।
इसलिए बापूजी बार बार हमारे कहते हैं ना कि वायुमंडल को बदलना,
बिल्कुल।
जब वायुमंडल बदलेंगे अपने आप सब लोग बदल जाएंगे।
वायुमंडल तो बदलना सबसे बड़ी सेवा है आज की डेट में और ये करना ही पड़ेगा और कोई उपाय किसी के पास नहीं है दुनिया में।
किसी के पास नहीं है।
तुम भले कुछ भी कर लो वायुमंडल बदले बिना ये परिवर्तन या ये कोई एक मनुष्य एक जीव भी नहीं बदलेगा। वायुमंडल बदलेगा तभी सभी में परिवर्तन दिखेगा।
और और आज के डेट में अनंत भाई हम परिवार में भी देख रहे हैं, चाहे वो लोग माने, ज्ञान समझे ना समझे, लेकिन हमें कोई डिस्टर्ब नहीं करता। सबसे ये भी तो परिवर्तन ही है ना।
तो वो तो है ही।
देखो वैसे भी हर जीव को अपने जीवन का हमने कोई ठेका थोड़ी ले रखा है पूरे सभी के जीवन का।
ये तो
आप आपकी ड्यूटी की और बात खत्म, बाकी अपने लिए भी तो थोड़ा समय रखेंगे ना।
बात खत्म। हम अपने लिए तो समय निकालेंगे ना।
हाँ।
जैसे बापूजी का वीडियो कोई अभी आया है तो उसको फिर मगधी में ट्रांसलेट करते हैं तो उसको ट्रांसलेट करके अभी लिख रहे हैं।
कौन सी भाषा में?
मगधी भाषा मतलब मगधी भाषा, मगध प्रांत है।
म, मगध अच्छा मगध की।
मगध है ना, मगध प्रांत है और वहाँ का भाषा है मगधी, बिहार में।
अच्छा। वो ऐसे लिखी भी जाती है या सिर्फ ज, बोली जाती है?
कुछ भोज बोली भी जाती है, लिखी भी जाती है, दोनों है उसमें उसको हाँ बोली भी जाती है, लिखी भी जाती है।
अच्छा। अच्छा मैंने पहली बार ही सुनी मगधी भाषा।
तो मतलब है तो हिंदी से ही मिलता जुलता, लेकिन वो भाषा थोड़ा सरल है यार, हिंदी से भी वो सरल हो जाता है और हिंदी वो मगधी भाषियों के लिए।
हाँ हाँ। ओके। अच्छा।
आप वो गांव देहात में रहने वाली
कितने लोग हैं वो? मग मगधी लोग जानने वाले के?
मगधी अच्छा प्रांत है, मगध प्रांत है जहाँ पर आपको जहाँ जरासंध का हुआ था ना, मगध प्रांत में ही जरासंध हुआ था, समझे।
अच्छा।
मगध का में ही उसका अखाड़ा है, राजगृह एक जगह है जो मगध प्रांत में ही आता है।
अच्छा। तो कितने लोग होंगे जो ये भाषा जानते हैं मतलब भारत में?
वो करीब अढ़ाई लाख लोग हैं।
ढाई लाख लोग।
हाँ, अढ़ाई लाख लोग हैं, अढ़ाई करोड़ करोड़।
अच्छा। बिल्कुल। करोड़? अच्छा।
तो अढ़ाई करोड़ को हम नहीं जगा पाए, अगर पाँच को भी हम उसमें जग जाए तो काम हो जाएगा।
ओके। तो फिर आप उसको वीडियो को ट्रांसलेट करते हो सीधा।
हाँ, ट्रांसलेट करके उसको अपने यूट्यूब चैनल पर हम डालते जाते हैं।
अच्छा बात ठीक है।
तो ये भी तो हमारा काम है, तो इसको करना है, तो उसके लिए हम अपना दोपहर का समय है उसमें हम अपना निकालते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म, हम्म, हम्म।
वो लग सकती है वो param shanti में कर रही होगी, अपना param shanti का जाप कर रही होगी।
अच्छा।
जैसे अभी अखंड योग का कल किए थे ना, तो हम सब सोनिया बहन सब लोग मिल करके एक टाइम जब आपका सुबह साक्षी बहन का जब क्लास खत्म हो जाता है, उसके बाद सबका शेड्यूल बना हुआ है चालीस मिनट का।
जी। हाँ। जी जी जी। अच्छा।
चालीस मिनट का इसलिए बना हुआ है कि ताकि वो क्या कहते हैं आपको कौन सा है, जूम, जूम जो है ना, जूम ऐप जो है चालीस मिनट में पैसा नहीं लेता।
हाँ हाँ तब तक फ्री है।
हाँ, चालीस मिनट के फ्री है, तो चालीस मिनट में बंद हो जाता है।
सही है। फिर बंद हो जाता है।
तो चालीस मिनट के दो आत्मा मिलके कर रही है, कोई दिल्ली से है, कोई बिहार से है, कोई पटना से, ऐसे करके, और दो दो आत्मा मिल करके उतना देर एक कभी वो बोलेगी कभी हम बोलेंगे, दोनों मिलके param shanti, एक बाप दूजा ना कोई।
सही है। अच्छा। अच्छा अच्छा।
ये चालीस मिनट तक लगातार चलते रहेगा।
ठीक।
तो इस ये स्पिरिट तो हो रहा है। जैसे एक चीज हम समझते हैं कि वो वायुमंडल में तो जा रहा है, ये भी एक सेवा है।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल सही है।
तो वो करेंगे, वो बोलते ही रहते हैं, कभी कभी तो खाना बना रहे हैं और वहाँ पर भी हमको अब समय हो गया, अब हमारा समय नौ बजे का है, तो नौ बजे का टाइम हम उस समय हमारे हस्बैंड का स्कूल मॉर्निंग था, तो जब वो बन रहा था ना, तो मई के महीना से, पिछले मई के महीना से शुरुआत हुई।
अच्छा। जी। अच्छा।
तो मई में हमारे हस्बैंड का स्कूल मॉर्निंग था, तो हम हुआ कि सुधा बहन आप कब रहोगे?
हाँ जी।
हम बोले कि नौ बजे कोई तैयार ही नहीं हो रहा था कि देखिए अभी तो हमारे हस्बैंड का स्कूल नौ बजे से नहीं, नौ बजे चले जाते हैं वो आठ बजे, तो हम नौ बजे का ले लेते हैं। तो हम ले लिए।
अब ले लिए, अब क्या हो गया कि स्कूल हो गया डे, अब स्कूल डे में उनको स्कूल जाना भेजना है तो उनको नाश्ता खाना बनाना है, तो कभी कभी तो खाना बना रहे हैं और वो जब माइक ऑफ करेंगे फिर ऑन करेंगे, param shanti बोलेंगे तो एक रोटी बनाएंगे, फिर param shanti बोलेंगे फिर दूसरी रोटी बनाएंगे, इस तरह से चल रहा है।
जी जी जी। चलो।
और उससे बहुत ही घर में सब लोग समझ गए कि ये दिन भर param shanti के अलावा कुछ नहीं करेगी, बोलेगी param shanti है, किसी से बात करती ही नहीं है, बात क्या करें बताइए।
देखो ऐसा होता है ना कि मनुष्य की एक अवस्था होती है, तो जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है,
अब यहाँ इतना बोल रहे हैं और घर में लोगों को लगता है कि नहीं बोलती।
नहीं सुनिए, ऐसा होता है कि हर एक व्यक्ति की एक उम्र होती है, चाहे पुरुष हो स्त्री हो, कुछ उम्र बाद जो है उसकी सभी इच्छाएं खत्म हो जाती है लौकिक जगत की। जैसे आपके बच्चे हो गए, बड़े हो गए, अब आपकी जो चीज़ें आपके अंदर एक बदलाव आ चुका है, अब आप वापस 20 साल की उम्र की जैसा आपका बिहेवियर था वो तो नहीं आ सकता ना ऑब्वियसली, क्योंकि एक उम्र भी आगे बढ़ी है और हमारे सोच बदली है, ज्ञान ने हमें परिवर्तित कर दिया है।
बिल्कुल नहीं आता, बिल्कुल नहीं आता। सोच बदल गई, परिवर्तित कर दिया है
अब वो इच्छा कामनाएं वासनाएं नहीं है तो फिर हम उसमें तो पढ़ने वाले नहीं। अब जो हमें आगे की परलोक को सुधारना है उसके ऊपर काम करेंगे ना।
उसके ऊपर ना आपको कितना बार
तो ज्ञान तो शास्त्र में तो यही लिखा ना, इक्यावन के बाद में तो वन में जाना चाहिए, पर फिर भी हम घरों में हैं, है कोई कोई धक्का मार के निकाल भी नहीं रहा है, ये भी अच्छा है, और हम खुद भी नहीं जा रहे, ये और अच्छा है, है तो घर में जितना देर रहे तो उतना हम अपना हिसाब से तो करें।
घर में निकाल भी नहीं रहा और अच्छा है करे।
हाँ?
हाँ
अगर अपनी आत्मा के लिए नहीं करेंगे तो फिर किसके लिए करेंगे? ये तो वही बात होगी ना।
हाँ, नहीं आप कभी कभी
औरतों पे यही प्रॉब्लम हो रहा है कि उनको जबरदस्ती रोक लिया जाता है या थोप दिया जाता है कि नहीं तुम्हें ये करना ही नहीं। एक्चुअली हस्बैंड वाइफ की जो पर्सनल ईगो के प्रॉब्लम होते हैं ना, फिर वो ये बात को पकड़ते हैं कि तुम लोग इस आध्यात्म में जाते हो इसलिए तुम्हारा दिमाग खराब हो गया। ये बात उनका ईगो सेटिस्फाइड नहीं होता, पर उनको समझ नहीं है कि इक्यावन के बाद भाई भगवान का नाम लेना चाहिए।
हाँ तो हाँ वो नाम ही लेना है ना। आप कितना बार बोलते हैं ना, आप कितना बार लाइव में बोलते हैं एक बार कि आप देखो ना, देखो कि जो तुम्हें एक घंटा टाइम नहीं दे रहा है, एक घंटा टाइम नहीं दे रहा है तो तुमसे कैसे प्यार कर रहा है?
हम्म, कितनी, हाँ जी हाँ हाँ हाँ
तुमको जब एक घंटा भी अपने लिए, खुद के लिए तुम्हें समय ही नहीं दे रहा है,
हाँ सही बात है, हाँ। अरे इतना तो तुम्हें विश्वास करना पड़ेगा ना कि वो जहाँ जा रहे हैं उनकी श्रद्धा पे उनको समय दो कि हाँ जाओ भाई मजे करो जाओ, कोई बात नहीं।
हाँ? जाओ, एक घंटा के लिए समय नहीं तुम दे रहे हो,
हाँ तो फिर तो तुम तो नौकर हो गए ना उनके, वही बात हुई ना।
बताइए। तो इस तरह की जिंदगी में तो हमें घुटन होने लगेगी ना, इस तरह इस तरह घुटन से जिएगा ना आदमी, और घुटन में ही मर जाएगा।
हम अपनी नौकर को ना जाने देंगे, चल तो तेरे को पैसे दिए नहीं जाने देंगे हम, घुटन से जिएगा वही, ऐसा नहीं होना चाहिए। और जो भी आत्माएं गलत है, हाँ
हालांकि बदल रहे हैं, समाज भी बदल रहा है, धीरे धीरे बदल रहे हैं, लोग बदल रहे हैं, लेकिन टाइम लगेगा। इतने
देखो अमेरिका में ये कंसेप्ट नहीं है, क्योंकि सब अपना कमाते अपना खाते हैं, चाहे लेडीज हो जेंट्स हो बच्चे हो, कोई किसी की नहीं सुनता।
अपना खाते हैं।
तुम्हारे को जो अच्छा लगे वो करो, मैं कमा रही हूँ, तुम लेना है तो लो, नहीं तो फिर चलो। ये कंसेप्ट वहाँ है, इसीलिए वहाँ कोई डिस्टर्ब नहीं करता। ज़्यादा बोला तो दो तीन पाँच, हमारे यहाँ अलग चीज़ है ये।
लेकिन एक और फायदा, एक और परिवार के एक और फायदे हैं।
हाँ
आप जितना ठोकर खाइएगा ना, आप उतने स्ट्रांग होते जाइए, अगर अगर आप स्ट्रांग बनने वाले हैं तो।
वो तो अपनी
ये चीज़ है, आप जितना ठोकर, लोग जितने ठोकर।
हम्म।
और दूसरा चीज़ और, ज्ञान में आने के बाद परिवार में रह करके आपको अपनी जो चीज़ है, खुद की जो समझ और विकसित होती है।
हम्म। हम्म। ये तो है ही, अकेले रहने में ये चीजें डेवलप नहीं होती, ये एक संघर्ष है।
ये भी एक संघर्ष है।
परिवार में रहना एक संघर्ष है और ये संघर्ष है।
आध्यात्मिक लोगों के लिए बहुत बड़ा संघर्ष है।
हम्म। हम्म।
अध्यात्म जगत में जो पैर रख दिया ना, उसके लिए परिवार बहुत बड़ा संघर्ष है।
जी। हम्म।
उसको, उसकी जवाबदारी बहुत बढ़ जाती है। आप एक शब्द मुख से बोल रहे हैं ना, उसका वैल्यू हो जाता है।
हम्म। हम्म।
लोग कहते हैं कि ऐसा वो कैसे बोल सकती है, आप पर प्रश्न उठेंगे, वो ऐसा नहीं कर सकती, माने हमें वो नहीं करना है जो दुनिया कर रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसका एक्सपेक्टेशन और बढ़ जाता है इस मामले में।
हम्म। बिल्कुल सही है।
यही है जर्नी चल रही है।
हम्म।
अब बापूजी जब तक हैं, हम सबको जब तक यहाँ रखे हैं तब चलती रहेगी।
हम्म।
पूर्ण विश्वास है, पूर्ण आस्था है, पूर्ण निश्चय है। अब इसे कोई हिला नहीं सकता है कि हम लोग अब उस
नहीं, हिला तो क्या ही लेंगे, क्या जो देखो एक बात है, जब तुम आत्मा से परम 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 आत्मा की स्टेज में पहुंच जाते हो तो वहां पे जो परम आत्मा की स्टेज में भौतिक जगत रहता ही नहीं, कौन हिलाएगा?
हाँ? कुछ नहीं रहता ही नहीं है। कौन हिलाएगा हमें, कैसे हिलाएंगे हमें?
भौतिक जगत वाले इंसान कैसे हिलाएंगे जब आप इस अवस्था में नहीं हो कि आप उच्च अवस्था में पहुंच गए हो।
तो
साधु संत जब समाधि में चले जाते क्या दुनिया उखाड़ लेती उनका?
वो, वो डायमेंशन आपका बाहर नहीं है, डायमेंशन आपका बाहर थोड़े है, डायमेंशन सारा तो आपके अंदर।
साधु संत जब समाधि में चले जाते कि दुनिया क्या उखाड़ लेती उनका?
कुछ नहीं, कुछ नहीं, सब नमन करते हैं ना, हमें नमन भी नहीं करवाना ना, हमें तो नमन नहीं करवाना,
हाँ, उनको नमन करते हैं सब। हाँ, तो ये अवस्था नहीं, नमन ना करे, मैं आपको सिर्फ समझा रहा हूं कि ये चीज जब आपके वाइब्रेशन होंगे तो दुनिया आपको ही बोलेगी कि चलो param shanti, बस खुश रहो।
param shanti बस।
हाँ, वो देखते हैं ना कि वो आत्मा आ रहा आनंद में है, ना उनके ऊपर कोई जोर जबरदस्ती है, वो अपने param shanti में परम लाइट प्रकाश में बैठे अपने साधना कर रहे हैं, करने दो, क्या दिक्कत है?
परिवार वाले भी बोलते हैं कि तुम तो अपने लिए कर रही हो ना, हम कहीं हाँ हम खुद के लिए।
ये भाव उनके अंदर भी आता है। हाँ, आप भी बैठो, कौन मना कर रहा है? हाँ, स्कूल की पाँच घंटे की जॉब करो, आ जाओ फिर बाद में, लेकिन आपकी बुद्धि को प्योर होने में थोड़ा मेहनत करो, अपने पे काम करो भाई।
<laughs> हाँ, आ जाओ करो, समय लगेगा तब ना, हम अपना काम कर रहे हैं ना, हम अपना काम कर रहे हैं, हमें
नहीं, सबको यही है संदेश कि अपने ऊपर काम करो भाई।
हाँ अपने ऊपर, हम अपने ऊपर कर रहे हैं, हम किसी दूसरे के नहीं, बस तो खुद की खुद की है, you versus you, ये बात में बने रहो।
आत्मा में से परम परम आत्मा बनने का ही अभ्यास है ये, ये ज्ञान यही तो है। और नहीं बनना तो भी जीवात्मा बने रहो, कोई दिक्कत नहीं। एक, एक जन्म ऐसा आएगा जब ठोकर लगेगी तो फिर तुम साधु बनोगे।
हाँ वो जन्म लेना पड़ेगा ना जिसमें आपका बुद्धि जा रहा है, तो उसके लिए तो इसीलिए तो हमारे वेद शास्त्र जो है ना, कथाएं जैसे जड़ भरत की कथा, ये सब पढ़ पढ़िए तो कम से कम तो समझिएगा कि क्या है।
जी जी जी। हम्म, जी। हाँ,
ये सब भी नहीं ना छूते भैया, ये भी नहीं छूते लोग,
वो माया से प्यार, प्यार है तो फिर कहाँ ये चिप छोड़ेंगे।
ये भी ये भी इस माया उसको नहीं किताब।
जहाँ इंसान को डर लगता है कि ये करने से मेरी मजा कम हो जाएगा, मेरा आनंद कम हो जाएगा, ये इसलिए वो दूर रहता है।
हाँ मेन तो इतना मेटलिस्टिक वर्ल्ड में हम फंस गए ना, मतलब हम मीन्स दुनिया फंसी हुई है।
हम्म। वो तो देखो उनकी जर्नी है तो वो अपनी जर्नी करते रहेंगे, कोई बात नहीं। हम, हमारा तो सबके लिए जो है शुभकामनाएं हैं, सभी आगे बढ़े, आज नहीं तो कल बढ़ना ही है, नहीं तो फिर दुनिया प्रकृति तो बढ़ाएगी सबको आगे।
हाँ कल तो बढ़ना ही है प्रकृति।
जैसे कोरोना का टाइम आया तो बढ़े ना दुनिया सब, अब पहुंचे ना मंदिरों में, वहां तो भगवान भी ताले मार के गायब।
हम तो कभी कभी सोचते हैं बापूजी इतना पावर दो, इतना पावर दो कि हम आपके सारे पावर को ना सारा मेटलिस्टिक वर्ल्ड ध्वस्त हो जाए, जैसे भूकंप होता है।
अरे मन के विचार है हमारे कि जैसे हम सोचते हैं कि जैसे भूकंप जो प्रकंपन पैदा करता है तो कोर से करता है, तो हमें तो वो कोर में जा कर के हमें उतना पावर ले, मतलब अपने आप को ऐसा बनाना है कि वो पावर को हम अंदर लें और वो ऐसा सुनामी उत्पन्न करे कि सारे मेटलिस्टिक वर्ल्ड को ध्वस्त।
हाँ ना ना सही है। हम्म। हाँ। अच्छा मुझे ये बताइए कि कोरोना के समय में आपकी क्या सोच रही? क्या आपका ऑब्जर्वेशन था?
भैया कोरोना का जो समय था उस समय सभी लोग हमारे परिवार वाले प्रकोप आया था, लेकिन हम पहले भी एक कोरोना के बारे में 2012 में एक बुक था, 2012 में एक बुक छपी थी, वो बुक था बैंक का माया जाल था ना, उसमें कोरोना की चर्चा है।
धरती पे एक प्रकोप कहे या प्रकृति का रिएक्शन था ये? हाँ हाँ। अच्छा मैंने नहीं सुनी कभी।
आप वो कभी सर्च कीजिएगा तो देखिएगा उस कोरोना कभी, हाँ जरूर सर्च कीजिएगा, कोरोना की चर्चा है उसमें, ये ऐसी बीमारी आएगी दुनिया में।
चलिए आपने कहा है तो सोचना पड़ेगा उसके बारे में। ठीक है। अच्छा पहले से लिखी थी?
हाँ इसकी तैयारी हो रही थी ना बीमारी को फैलाने का,
अरे वाह। अच्छा।
वो जैसे है ना, हाँ इसकी तैयारी चल रही थी।
ये बहुत बड़ी बात बोल रहे हैं आप। गजब की बात है। हम्म।
तो हम कोरोना काल में बोले कि कुछ है ही नहीं, सभी लोग डरे हुए, हम बोले कि ये दुनिया डरा हुआ है, और हम उस समय शायद नहीं,
अच्छा। आपको हुआ था कोरोना? अच्छा पहले आपके वहाँ नहीं हुआ होगा?
मेरे यहाँ किसी, वो तो गांव में थोड़ा ऐसे भी नहीं हुआ था ना, गांव ग्रामीण इलाका में हम रहते हैं तो वहाँ तो ऐसे भी नहीं हुआ था।
गांव में? अच्छा। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म
तो हम सबको बोलते थे कि आप डरो मत, हमारे फैमिली वाले भी फोन करते थे, हमारी बहन को हो गया था, मेरे भाई को हो गया था, मेरे भौजाई, हम सबको बोलते थे डरो नहीं, कोई बीमारी है, सर्दी खांसी है, इस सर्दी खांसी पहले भी हुआ, आज भी ये मन में जब भय पैदा करोगे वही कोरोना है,
हम्म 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 हम्म, जी। हाँ वो तो है ही। जी जी जी। था तो वही सर्दी खांसी थी और क्या।
समझे ना। ये स्प्रीड किया गया है और तुम्हारा जब इम्यून सिस्टम सही रहेगा ये कोरोना तुम्हें कुछ भी नहीं करेगा। और हमें एक फेथ था,
ये एक्चुअली मेंटल ये जो फियर को बढ़ा के लोगों को भेजने का एक ये षड्यंत्र है।
हाँ षड्यंत्र था,
हाँ। ये बात को अगर दुनिया में इस तरीके से समझाया जाता ना कि ये सिर्फ आपके अंदर फियर पैदा करके आपको यहाँ से परमधाम भेजने का ये प्लान है तो इसको फिर इतने लोगों का नहीं जाता।
हाँ फिर पैदा करके किया गया था, भेजने का ही प्लान है, अभी शरीर से निकालने का प्लान है, माया को हटाने का प्लान है, ये माया को हटाने का प्लान है।
हाँ लेकिन आध्यात्म जगत के कोई व्यक्ति ने ये बात नहीं करी। आप समझो, कोई साधु संत महात्मा नहीं बोले।
नहीं किसी ने कोई साधु संत महात्मा सभी, यहाँ तक श्री रविशंकर की बात हम कर, हम बोल रहे हैं, आप मत बोलिए, हम बोल रहे हैं।
हम्म हम्म
श्री रविशंकर से पूछा गया कि आपने वैक्सीनेशन लिए, तो बोले कि सब ले, उनको पता था, उनको पता था, उन्होंने नहीं ली क्योंकि उनको पता था, ठीक है, हाँ कि हम नहीं लेंगे,
हम्म। चलो वो उनका पर्सनल चॉइस है और तो हमारे भारत में तो अच्छा है कि नहीं लिए, कि मतलब सबका अपना चॉइस है और जबरदस्ती सरकार ने नहीं बोला कि तुम लो।
हम नहीं लिए, हमको पता जब था तो वैक्सीनेशन, वैक्सीनेशन की कहानी बताएंगे तो भी और हंसी की बात है कि सारे लोग वैक्सीनेशन ले रहे थे, कोरोना का सुई आया हुआ था, लोग लेने जा रहे थे, मेरे हस्बैंड बोले कि जाओ तुम भी सुई ले लो, हमको हम नहीं लेंगे, हमको नहीं लेना सुई।
तो क्यों नहीं लेना है? तुमको सारे सुविधाओं से वंचित कर दिया जाएगा। हम कि हम सुविधा में क्या करेंगे? हमें तो param shanti के वाइब्रेशन फैलाना है और param shanti में जाना है। हम शरीर छूट जाएगा तो हमारा इतना तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है कि ये सूक्ष्म शरीर से भी हम वो param shanti में अपना चले जाएंगे।
बराबर।
हमें शरीर से कोई लेना देना नहीं है और इस दुनिया के जगत के हमें बैंक का सुविधा मिले ना मिले, उतना भोजन हमें मिल जाएगा, परमात्मा हमको दे देगा कि वो हम खा लेंगे, हम न लेंगे वैक्सीनेशन।
अच्छा।
हम नहीं लिए। हमारे पैर भी किया गया लोगों से, पैर भी करो, मेरे भाई भाभी लोग से पैर भी करवाया गया कि समझाइए इसको कि ले ले, अरे मेरा परिवार उजड़ जाएगा, हमको कुछ नहीं उजड़ेगा, मतलब कोरोना हो जाएगा, मर जाएगी।
हाँ हाँ उस वक्त तो फियर था ज़बरदस्त।
हाँ फिर था ना तो परिवार, हम कि नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, ये भय है, ये हमारे बुद्धि में आ गया था क्योंकि हम जो उससे देखे थे हम तो बोले कि तो, तो पहले ही है, तो ये कोरोना कोई बीमारी पहले होता है कि पहले आने वाला है, ऐसा कभी नहीं हो सकता।
हम्म। हम्म।
बीमारी अभी हमें क्या होने वाला है हमें पता नहीं, दुनिया को कैसे पता चल जाएगा कि बीमारी होने वाला है?
जब तक रिपोर्ट कराओ नहीं तब तक अंदर की बात पता ही कहाँ चलती है किसी को।
पता ही नहीं चलती है शरीर की।
है अंत समय तक नहीं पता चलता क्या है।
अंत समय तक नहीं, फोर्थ स्टेज में लोग चले जाते हैं कैंसर के, तब भी उनको पता नहीं चलता कि हमको फोर्थ स्टेज है, तो दुनिया को कैसे पता चलेगी कि हम क्या बीमारी होने वाला है?
हाँ? नहीं चलता। कुछ हुआ था।
तो ये तो बुद्धि उस समय किसी ने बोला ही नहीं इस बात को, लेकिन कुछ लोग हैं भैया जो गुप्त रूप में इस पर वार किए, सुप्रीम कोर्ट तक इस केस को ले गए और तभी ये बंद हुआ ना।
हम्म।
सुप्रीम कोर्ट में ये मास्क और सैनिटाइजर ये सब बंद हुआ।
चलो ये तो पॉलिसी होगी जो भी होगी हम उस पर ज़्यादा मैं अध्यात्म की बात कर रहा हूँ कि भाई ये जो समय में आपने लोगों में क्या परिवर्तन देखा
हाँ, अध्यात्म से ही बात करें तो परिवर्तन बहुत है।
अध्यात्म के प्रति?
अध्यात्म में बहुत लोग आए, अध्यात्म में चाहे जिस संस्था से जुड़े, पूजा पाठ बढ़ा दी, हवन बढ़ा दी, ये सब लोग करने लगे।
हाँ। हम्म।
घर घर में हवन पूजा पाठ ज्यादा। हम तो उस समय साइलेंस में चले गए थे कि जब तक कोरोना काल नहीं होगा तब तक बोलेंगे नहीं।
हम्म। उसी वक्त तो हमने चालू किया ना पहले दिन के लॉकडाउन से रात को 10 से 11 Live meditation शुरू किया।
हाँ, दस से ग्यारह live meditation शुरू हो गई और meditation और ज़्यादा से ज़्यादा हम सोचे कि चलो भाई इधर एक तरफ उधर है तो हम तो युद्ध कर रहे हैं ना, हमारे तो युद्ध चल रहा है ना, सूक्ष्म स्तर पर तो हमारा युद्ध ही है ना, हम तो महाभारत के मैदान में खड़े ही हैं,
हाँ। हम्म। बिल्कुल। <laughs> सही है।
अंदर से भी बाहर से भी। अभी तो बार दोनों तरफ से है और दोनों बार को हमें लड़ना है और जितना भी है, क्योंकि हमारे साथ कौन है, हम हैं तो मुट्ठी भर आत्माएं तो हम सब मुट्ठी भर ही तो है।
सही है। सही है। हाँ।
साढ़े मतलब आप जैसे बोले नौ लाख नौ कितना अरब जनसंख्या में कितने लोग बेहद के ज्ञान में है।
हाँ वो तो बात सही है। तो बहुत ज़ीरो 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 ज़ीरो।
परमात्मा से जो रियल में जुड़ा है, परमात्मा तो भी एक ही है, एक ही है ना, किसी में शक्ति नहीं है। जब बापूजी बोले करोड़ों पीढ़ी और जब सर्जन विसर्जन हो रहा है, जो अपने बच्चों को अपना मार रहा है, सर्जन और विसर्जन का मतलब हम एक चीज हमको आया कि जो अपने बच्चों को खुद ही सर्जन करता है और विसर्जन भी कर देता है, तो इसका मतलब उसको भी कुछ ज्ञान नहीं है।
हम्म।
एक करोड़ पीढ़ी तक तो कोई ज्ञान नहीं है, कोई भी अपना बच्चा को बापूजी क्यों आए?
भाई देखो, ये तो बहुत बड़े लेवल की बात है कि सदा काल के लिए आप अपने क्रिएशन को बचाए रखें या पावर दे या उनके भीतर ना कोई गड़बड़ी आए।
हम्म? गड़बड़ी है।
देखो सर्जन विसर्जन तो तभी किया जाता है ना कि भाई गड़बड़ी आ जाती है तो भाई ज़्यादा दुखी ना हो और उसको उसको स्टॉप कर दिया जाए।
और स्टॉप कर, विसर्जन का मतलब समाप्त कर देना ना।
हाँ फिर शिव को वो रचना अपने अंदर समा के रख लेनी चाहिए कि भाई अब महाशिव के पास जाके बोलना चाहिए जी मैं तो थक गया भाई, अब मैं नहीं कुछ करने वाला, मुझे रख लो परम धाम में अपने और मैं शांति से रहना चाहता हूँ।
और फिर समाना सबको बापूजी ने आया तो जीवन मुक्ति का ज्ञान दिया, मुक्ति का ज्ञान दिया, सही कॉन्सेप्ट तो बापूजी ने ही दिया। इसके पर कहीं नहीं है। कोई भाई फाइव डी का बात कर ले, फोर डी का बात कर ले, थर्ड डी का बात कर ले, कुछ भी कर।
वो तो अच्छा है एक अवेयरनेस कि भाई तुम शरीर नहीं हो, परमानेंट नहीं हो, इतना तो अवेयरनेस है। ये फाइव डी वाई डी की बात करेंगे तो इतना ही तो समझ आएगा कि हम एक दिन यहीं से निकलेंगे, यही तो, ये तो अच्छी बात है कि आत्मा की जागृति तो हो रही है ना फाइव डी के बारे।
हाँ लेकिन हाँ, इतना अवेयरनेस तो आ रहा है ना, अच्छी बात है, ए बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है।
हम्म।
लेकिन हमारे बापूजी हमें बचाने आ गए।
हमारे भक्ति मार्ग में तो बोलते बोलते नहीं आ रहे अभी तो बहुत साल बाकी है, क्या फाइव डी वाई डी करते हो।
बहुत खुश, जब वो उस अवस्था में कभी सोचते हैं तो बहुत आनंद की अनुभूति होती है कि हमें कौन मिला,
हम्म। ये बात तो है
हमें कौन मिला। हमें जब ये बात हम सभी आत्माएं को अंदर आती होगी तो हमें कितनी खुशी मिलती होगी।
जी।
वही परमानंद की अवस्था है,
हम्म।
वही खुशी नहीं है वो, वो परमानंद की अवस्था है कि हमें कौन मिला, हमें वो क्या करने के लिए बोला, क्या मतलब इस दुनिया के बारे में हमें बिल्कुल निकाल ही लिया, ऐसे करके ऐसे करके निकाल लिया।
हम्म। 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 हम्म।
जैसे होता है ना कि एकदम परमात्मा अपने हाथों पे निकाल लिया ऐसे करके। तो हम कितने भाग्यशाली हैं।
बिल्कुल।
अब तो पिछली सब जो भी बातें हैं ठीक ही है, गुजरा जो गुजरा गुजरा, लेकिन आज जो है वो बहुत ही अच्छा है और बहुत अच्छा होने वाला है। बस इसी खुशी में, इसी आनंद में हम सबको रहना है और काम करना है। कल साक्षी बहन एक बात बोली तो अब लग रहा है कि फिर से पीछे जाकर बैक जाकर के शास्त्रों का भी अध्ययन करना पड़ेगा। कहीं बहुत सारी चीज़ भूल जाता है इंसान ना।
हाँ सही बात।
पहले पढ़ते थे, भक्ति लाइन में थे ना तो बहुत पढ़ते थे, लेकिन जब ज्ञान लाइन में आए तो पढ़ाई थोड़ा कम गया है, कहीं कि ज़्यादा फोकस योग पर रहता है, ज़्यादा फोकस मतलब रहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा वाइब्रेशन फैलाना है।
हम्म। हाँ जी।
लेकिन कल साक्षी बहन बोल रही थी कि कंटेंट तैयार करना, कंटेंट भी बहुत ज़रूरी है। जब हम जागृति लाना है तो हमको को रिलेट करके बापूजी के ज्ञान तो समझना सबकी बस की बात नहीं है, लेकिन उसको को रिलेट करके हमें ज्ञान को फैलाने के लिए को रिलेट करना पड़ेगा।
चलिए, बहुत सही बात की आपने, podcast काफ़ी लंबा हो जाएगा और बहुत अच्छी अच्छी बातें करी, बहुत अच्छा सीखने को मिला, आपके अनुभव लोगों को बहुत हेल्पफुल होंगे, उनको एक नई सोच मिलेगी, एक नया उत्साह मिलेगा आगे बढ़ने का, और हमारे दिव्य आत्माएं जो अभी पुरुषार्थ कर रहे हैं उनको भी बहुत बल मिलेगा।
चलिए ठीक है, बहुत बहुत
तो बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। देखो, आप इतनी दूर रहते हैं, आप ऐसे शहरों से कनेक्टेड नहीं हो और फिर भी आपकी जो सोच है, मतलब जो अध्यात्म के प्रति अपने बेहद के ज्ञान और ये सब, तो ये वाकई में बहुत अच्छा podcast है हमारा और बहुत लोगों को हेल्प मिलेगी इसको सुनने से कि ये संघर्ष है लाइफ, इतनी आसान नहीं है। उस संघर्ष के बीच में अध्यात्म को आगे बढ़ाना अपने भीतर और दुनिया में, ये तो सबसे बड़ा चैलेंज है और हमें ये चैलेंज को पूरा करना है, ये बात है।
चैलेंज को पूरा करना है।
तो चलिए, आपकी आज की ये जर्नी बहुत अच्छी लगी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए। और सभी नई दिव्य आत्मा को ये ज़रूर से कहना चाहूँगा कि अगर पहली बार हमारे इस podcast में आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं Daily Live Meditation कराता हूँ, बापूजी दशरथ भाई पटेल हमारी यूट्यूब चैनल का नाम है, वो हमारे बापूजी है, और उसमें 10 से 11 Live Meditation कराता हूँ। अगर मॉर्निंग में meditation करना है तो साढ़े पाँच से साढ़े छः बजे param shanti motivation and meditation के चैनल पे जुड़िए हमसे और खूब आगे बढ़िए, विश्व का कल्याण करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। param shanti.
और हम भी एक मैसेज देना चाहेंगे सभी आत्माओं को, param shanti, जो भी सुनेंगे इस वीडियो को और जो आगे सुनने वाले हैं, कि सुबह का meditation जो साक्षी बहन का होता है और रात का meditation अनंत भाई का होता है, ये दोनों meditation करने से क्या फ़ायदे हैं ये हम थोड़ा सा बताना चाहेंगे।
जी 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 जी। हम्म।
क्योंकि मेरा जो माइंड है ना, वो जब हम दुनिया के बातों में रहते हैं तो दुनिया की सोच हमारे अंदर चलती है, लेकिन जब हम meditation, आपका meditation सुन लेते हैं, आपका ज्ञान का बातें सुन लेते हैं, तो मेरा चाहे उस पर हम रिसर्च करें ना करें, लेकिन जाने अनजाने में वो बात तो हमारे सबकॉन्शियस माइंड पहुंच गई ना, और वो रात का इतना अच्छा रात बना देगा, वो बेहद का रात बना देगा, आपका अच्छा रात बना देगा।
हम्म। हम्म। पहुंच गई वहाँ, पहुंच गई। हम्म बेहद।
हम बेहद के शब्द को नहीं यूज करेंगे, आपके लिए वो रात बहुत ही, हाँ मतलब आप योग निद्रा में चले जाए।
हाँ। निंद्रा निंद्रा योग हो जाएगा, निंद्रा योग हो जाएगा। हम्म
और सुबह जब शुरुआत हुई तो आप परमात्मा के ही ज्ञान सुन करके शुरू किए, और शुरुआत जब हुई तो दिन भर आपको कुछ न कुछ बातें याद आ जाएगी बीच में कि आज साक्षी बहन ने ये बोला, आज बापूजी के मतलब ज्ञान से ये कुछ आ गया, भगवान के बारे में ये बोला, शास्त्रों में ये लिखा हुआ है, वो लिखा, कुछ कुछ आ जाएगी, पिक हो जाता है उसमें, और वो फिर चलते रहेगा।
हम्म हम्म हम्म।
तो हाँ, एक वे मिलता है, एक वे हो जाता है, आप दिन भर उस वे में रहोगे।
वो एक हमें वो मिल जाता है, बढ़िया सा हिंट मिल जाता है।
काम तो जरूर करोगे, घर में तो आप हो तो काम करना ही पड़ेगा, लेकिन ये दोनों चीज को थोड़ा सा कॉन्शियसली पूरा नहीं सुनो, आधा सुनो, बाद में सुन लो, लेकिन सुनो जरूर।
बिल्कुल।
हम भी कभी कभी पूरा नहीं सुन पाते हैं, काम होता है नहीं सुन पाते हैं, लेकिन बाद में उसको पूरा करते हैं।
हाँ
कहीं को मेरा, हम लोग के लिए तो एक समझिए कि टास्क है कि इसे हमें पूरा करना है।
हाँ। जी जी जी।
<laughs> हम लोग उसको टास्क रख लेते हैं कि नहीं आज नहीं सुने पूरा, अनंत भाई का हमको नींद आ गई है, कुछ काम की वजह से हम सो गए, तो इतना ही सुने, अब आगे का फिर सुन लेना है। तो अगर आप लोगों के पास समय जब भी मिले आप सुनो, और अगर समय मिले तो लाइव में सुनो,
हाँ, लाइव का मज़ा एक अलग है।
लाइव में सुनो, और लाइव सुनोगे तो आपका जीवन बदलेगा ही बदलेगा, नो डाउट।
बिल्कुल, चार साल हो गए लाइव में मुझे भी बहुत हेल्प होता है, जो आप कमेंट करते हैं ना नीचे, उससे मुझे आइडिया आ जाता है कि ये बात आ, मतलब भाई ने या बहन ने लिखी है तो इसको और लेके आऊँ, क्योंकि मेरी एक बुद्धि है बोलने की, लेकिन आप सौ लोग, दो सौ, तीन सौ लोग अगर कुछ लिख रहे हैं तो मेरे को बहुत हेल्प होती है।
हाँ, क्योंकि क्योंकि आध्यात्मिक जर्नी है और हम कहीं ठहर नहीं सकते, चाहे वो कोई भी संस्था सेंटर में हो।
हम्म।
हम थोड़ा सा और एक बात और बोलना, अभी हम आ रहे थे ना रास्ते में, तो हम एक बीके के भाई बहन बहुत सारे आ रहे थे, अभी माउंट आबू में प्रोग्राम है।
अच्छा, माउंट आबू में प्रोग्राम है।
हाँ, तो हम बापूजी का नाम लिए बिना हम ज्ञान का पॉइंट उसको बोले।
हाँ। अच्छा।
हम बोले कि से बोले कि आप कहाँ जा रहे हो? हम तो हम तो अहमदाबाद जा रहे हैं, तो वहाँ क्या जा रहे हैं? तो हमने कहा हमारी भी आध्यात्मिक ही जर्नी है।
हाँ।
तो आपके गुरु, उनके गुरु के नाम नहीं है हमारे।
अच्छा।
हम बोले कि जहाँ नाम लेंगे वो लोग सब जानता है।
हाँ।
हम जाते समय जब बात किए थे ना बापूजी के बारे में, तो बोले कि हम उनके बारे में जानते भी तो बीके से ही होके गए हैं, अपना अपना सब सेंटर खोल रहे हैं, अपना अपना सब कुछ, ऐसे सब बोलने लगते हैं।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, जी। अच्छा, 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 अच्छा।
हम बोले कि नाम हमें बोलना ही नहीं, हमें ज्ञान के प्यास जगानी है।
हाँ। सही है। ठीक है।
तो हम उसको बोले कि इसे देखिए जर्नी है हमारी भी आध्यात्मिक, हम भी बीके में गए थे, ये भी बता दिए कि हम बीके में पाँच साल रहे हैं, लेकिन वहाँ पर हमें बहुत सारी चीज़ हमारी वहाँ पर संतुष्टि नहीं हुई, इसलिए फिर हम आगे के जर्नी में गए।
अच्छा। हाँ। हाँ। बराबर है।
तो बोले कि वहाँ क्या है? वहाँ है क्या कि आपको जैसे अध्यात्म एक जर्नी है, जैसे नदी का धारा है, नदी के धारा को अगर रोक दोगे ना तो एक नाला बन जाएगा, और नाला बनेगा तो समझो कि नाला की क्या स्थिति होती है।
बराबर है।
तो उसी तरह हमारी स्थिति अगर किसी भी सेंटर में जाकर हम रुक गए तो ज्ञान प्रवाह है, उसको बहने दो।
हम्म।
तो कल हमें बहन और शाम में कॉल की है कि हमें आपसे कुछ पूछना है, तो हम बोले कि अभी तो मेरे पास वक्त नहीं है, हम घर जाएंगे तो हम आपसे शांति से बात करें।
अच्छा। हाँ। बराबर।
तो आप प्यास को कैसे जगा सकते हैं? वो बापूजी उस समय आपको बुद्धि देंगे, लेकिन उनका नाम लेकर के आप जगाइएगा तो नहीं होगा।
बिल्कुल। हाँ।
हर जगह आप बापूजी बापूजी का नाम लोगे, दशरथ भाई पटेल का, तो वो तो एक व्यक्ति के रूप में लोग देखते हैं।
हम्म। बराबर है।
तो हम सोचे कि ज्ञान से, अब हमको उस दिन ये बुद्धि क्लिक हुई कि हमें ज्ञान के द्वारा प्रकाश जगाना है, नहीं को नाम के द्वारा।
बराबर है।
ज्ञान जब समझेंगे तो बापूजी तक अपने आ जाएंगे,
अपने आप आएंगे। सही बात है। ज्ञान का सर्च करोगे तो वही मिलेगा और क्या मिलेगा।
नहीं मिलेगा है ही नहीं कहीं ना।
और तो
इस ज्ञान को सोचेंगे कि हम मल्टीवर्स में कितनी कला है, वो कला का ज्ञान किसी के पास है क्या?
हाँ। सच बात है।
तो कला के लिए बारे में जानना चाहोगे तो फिर बापूजी के पास आओगे।
हाँ।
तो ये बात हमें नहीं याद था, भी याद आया तो
चलिए, बहुत अच्छी बात है। तो वाकई में जो कला की बात की है ना, कला के बारे में तो मतलब एक सामान्य मनुष्य तो जानता नहीं है कि राम चौदह कला के या कृष्ण सोलह कला के। तो वो वशिष्ठ जी का उनके गुरु जो पढ़ा रहे थे उसका एक रामायण का वीडियो जो है वो सुन के लोगों में अवेयरनेस आती है कि हाँ कला नाम की कोई चीज़ है।
कोई चीज़ होती है।
हाँ, और वो कला कैसे और कितनी आगे तक है ये तो फिर बापूजी बताए।
हाँ, वो तो जितना आगे जाओगे उतना कला, वो तो बापूजी के ज्ञान में ही है।
हाँ, चलिए, तो बहुत मजा आया आपसे बात करके। सभी का बहुत धन्यवाद। param shanti,
param shanti. माँ बापूजी को कोटि कोटि नमन और अनंत भाई को विशेष धन्यवाद क्योंकि हमें मौका दिए।
param shanti. नहीं नहीं, ये आप ही का प्लेटफॉर्म है, जरूर आइए दोबारा से और बहुत बढ़िया बातें करेंगे। param shanti.
param shanti. ठीक है, बंद।
बेहद की param shanti सोचो, बोलो param shanti
Join us daily for our morning live meditation, Monday to Saturday, 5:30 to 6:30 a.m.
Join us daily for live meditation, 10 PM to 11 PM on YouTube Live. Subscribe now. Website www.paramshanti.org. Email us anant at paramshanti.org. Like, share, subscribe. Join today.
बेहद की param shanti सोचो।